नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी 2020 से लेकर जून 2020 तक के सभी most important Haryana current affair की, और इसकी pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लेना। और फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन को मैंने पूरी डिटेल में समझाया है जिससे आपको ये आसानी से समझ में आ जाएंगे। और साथ ही साथ मैंने वीडियो के एंड में कुछ most important one liner question भी कराए हैं, आप उनका भी एक बार रिवीजन जरूर कर लेना।
और फ्रेंड, अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड, हमने एक Haryana Gk की बुक तैयार कर रखी है, अगर आप उसे लेना चाहते हैं इसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।
तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं।
अब कला और संस्कृति मामलों का विभाग मूलचंद शर्मा से लेकर किसे दिया गया है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड, इसका आंसर आ जाएगा कंवरपाल गुज्जर। आंसर क्या होगा? सी। देखो, पहले कला और संस्कृति मामलों का विभाग किसके पास था? मूलचंद शर्मा के पास। लेकिन अब इनसे लेकर ये किसे दे दिया गया है? कंवरपाल गुज्जर को। और एक विभाग है सीआईडी। वैसे तो ये होता है गृह मंत्री के पास, और इस समय हमारे हरियाणा के गृह मंत्री कौन है? अनिल विज। लेकिन कुछ संशोधन करके ये सीआईडी वाला विभाग किसके पास चला गया है? हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा कि सीआईडी विभाग किसके पास है? तो किसके पास है ये? मनोहर लाल खट्टर के पास। और इसके अलावा ये पूछ लेंगे कला और संस्कृति मामलों का विभाग किसके पास है? तो कला व संस्कृति विभाग किसके पास है? ये है कंवरपाल गुज्जर के पास। किसके पास? कंवरपाल गुज्जर के पास। मूलचंद के पास अब नहीं रहा। ठीक है फ्रेंड, आपको ये ध्यान में रखना है। अब बात कंवरपाल गुज्जर और मूलचंद की आई है तो मैं इनके बारे में पता होना चाहिए कि इस समय इनके पास कौन से मंत्रालय हैं। जो कंवरपाल गुज्जर है इनके पास मंत्रालय है शिक्षा, वन, पर्यटन, संसदीय कार्य मंत्री और कला व संस्कृति विभाग। ये न्यू है, ठीक है, अभी अभी मिला इनको। और कंवरपाल गुज्जर का जन्म हुआ था 8 मई 1960 को, और इनका चुनाव क्षेत्र है जगाधरी, और जगाधरी पड़ता है यमुनानगर में। और ये पिछली बार जो कंवरपाल गुज्जर है ना, ये पिछली बार क्या थे? विधानसभा के अध्यक्ष, ठीक है। और बात करें मूलचंद की, जो मूलचंद है इनका चुनाव क्षेत्र है बल्लभगढ़, और बल्लभगढ़ पड़ता है फरीदाबाद में। और इनके पास मंत्रालय है परिवहन, खान व खनन और कौशल विकास। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान में रखना है। इसकी pdf आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड आ गया आपको समझ में। चलिए फिर अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। खेलो इंडिया युवा खेल 2020 में हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते?
तो बताइए हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते? तो फ्रेंड ये जीते हैं 200। आंसर क्या हो गया? बी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, यहाँ से पिछली बार भी क्वेश्चन आया था और इस बार भी आ सकता है। हरियाणा ने कुल पदक जीते 200। 200 जीतने के बाद कौन से नंबर पे रहा? दूसरे नंबर पे। अगर हरियाणा दूसरे नंबर पे रहा तो पहले नंबर का भी पता होना चाहिए हमें। पहले नंबर पे रहा महाराष्ट्र, पहले पे महाराष्ट्र रहा, दूसरे पे हरियाणा और तीसरे पे दिल्ली। अब हमें पता लग गया हरियाणा ने 200 पदक जीते। अगर एग्जाम में ये पूछ ले कि गोल्ड मेडल कितने जीते तो ये भी पता होना चाहिए। हरियाणा ने स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जीते अड़सठ, रजत यानी सिल्वर पदक जीते 60 और कांस्य यानी ब्रॉन्ज मेडल ये जीते बहत्तर। ये आपको ध्यान में रखना है। और इसी के साथ हरियाणा रहा दूसरे नंबर पे। ये मैंने पदक तालिका बना रखी है, ये देखिए। पहले नंबर पे रहा महाराष्ट्र, जिसने जीते दो सौ छप्पन पदक, जिसमें अठहत्तर गोल्ड, सतहत्तर सिल्वर और 101 ब्रॉन्ज। हरियाणा की बात करें, हरियाणा रहा दूसरे नंबर पे, जिसमें 200 तो पदक जीते कुल, जिसमें से अड़सठ गोल्ड, 60 सिल्वर और ये बहत्तर है, सत्तर नहीं बहत्तर क्या जीते ब्रॉन्ज मेडल। ठीक है, ये बहत्तर है। ठीक है, pdf File में मैं इसे ठीक कर दूंगा, यहाँ पर आएगा बहत्तर। ठीक है, अड़सठ गोल्ड, साठ सिल्वर और बहत्तर ब्रॉन्ज। दिल्ली की बात करें तीसरे नंबर पे रहा, 122 कुल पदक जीते, जिसमें से उनतालीस गोल्ड, छत्तीस सिल्वर, सैंतालीस ब्रॉन्ज मेडल। और इसके अलावा और क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है खेलो इंडिया यूथ गेम से। देखो ये शुरू कब हुए थे? ये हुए 10 जनवरी को और ये चले 22 जनवरी तक, यानी 13 दिनों तक चले। ठीक है, और कहाँ पे आयोजित हुए? ये हुए असम के गुवाहाटी शहर में। कहाँ पे? असम के गुवाहाटी शहर में। और कौन से नंबर के थे ये? तीसरे नंबर के। और स्टेडियम का नाम क्या था? इंदिरा गांधी स्टेडियम। और इसमें 6800 खिलाड़ियों ने भाग लिया और कुल खेल खेले गए 20। और इसमें भारत के खेल मंत्री कौन है? किरण रिजिजू। ये तो होगी भारत की बात। अगर बात करें हरियाणा के खेल मंत्री तो वो कौन है? संदीप सिंह, जो कि हैं पेवा से विधायक। और असम के मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। अब ये तो बात होगी तीसरे संस्करण की, जो कि हुआ 2020 में। हमें पता होना चाहिए जो दूसरा संस्करण था जो हुआ था 2019 में, उसमें हरियाणा कौन से नंबर पे रहा। देखो दूसरा संस्करण था, इसमें महाराष्ट्र रहा पहले नंबर पे, दूसरे पे रहा हरियाणा और तीसरे पे रहा दिल्ली। यानी 2019 में भी और 2020 में भी हरियाणा कौन से स्थान पे रहा? दूसरे पे, और महाराष्ट्र रहा पहले पे। जो 2019 वाले खेल थे ये खेले गए थे महाराष्ट्र के पुणे में एक स्टेडियम है शिव छत्रपति स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। और बात करें 2018 के खेलों की, इसमें रहा था हरियाणा पहले स्थान पे, कौन से पे? पहले पे, और महाराष्ट्र रहा दूसरे पे और दिल्ली रहा तीसरे पे। यानी दिल्ली हर बार रहता तीसरे पे।
मैं आपको एक बार बता देता हूँ दोबारा से। जो 2018 में हुए इसमें रहा हरियाणा पहले पे, 19 में हुए और 20 में हुए, इन दोनों में रहा हरियाणा दूसरे पे। ठीक है फ्रेंड, देखो एक बात और याद रखनी है, ये तो थे खेलो इंडिया यूथ गेम, एक गेम और होंगे अब कौन से? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल। क्या? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल, ये शुरू होंगे 22 फरवरी से और 1 मार्च तक चलेंगे और ये आयोजित होंगे उड़ीसा में। ठीक है, इसमें 17 तो कुल खेल खेले जाएंगे और इसमें 17 से लेकर 25 वर्ष तक के खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। और बात करें कुल संस्थाएं या विश्वविद्यालयों की, इसमें एक सौ छिहत्तर संस्थाएं और विश्वविद्यालय भाग लेंगे। और खिलाड़ियों की बात करें, करीब 4000 खिलाड़ी इसमें भाग लेंगे। ये सभी बातें मैंने यहाँ पर लिख रखी है, आप देख सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको समझने में आसानी होगी। ठीक है फ्रेंड, आगे आपको समझ में। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, मिनी सूरजकुंड की तर्ज पर कौन सा महोत्सव हुआ? तो बताइए मिनी सूरजकुंड की तर्ज पर कौन सा महोत्सव हुआ है? तो फ्रेंड ये हुआ है सरस्वती महोत्सव। आंसर क्या हो गया? बी। और जो सरस्वती महोत्सव है ये चला 27 से लेकर 29 जनवरी तक। कहाँ पे चला ये भी पता होना चाहिए। ये चला यमुनानगर के आदि बद्री में। और ये महोत्सव क्या था? इको फ्रेंडली, जिसमें पर्यावरण को सुरक्षित रखने के बारे में संदेश दिया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, अंबाला बस स्टैंड का नाम किस व्यक्ति के नाम पर रखा जाएगा? तो बताइए ये किस व्यक्ति के नाम पर रखा जाएगा? तो फ्रेंड ये रखा जाएगा सुषमा स्वराज के नाम पे। आंसर क्या हो गया? डी। देखो जो अंबाला बस स्टैंड है इसका नाम सुषमा स्वराज के नाम पे रखा जाएगा 14 फरवरी को। कब? 14 फरवरी को। क्यों? क्योंकि 14 फरवरी को सुषमा स्वराज जी का जन्म होता है। अगर बात करें सुषमा स्वराज जी के बारे में तो इनका जन्म हुआ था 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को, कहाँ पे? पलवल में। लेकिन इनका पालन पोषण हुआ अंबाला में, किसके पास? इनके मामा के पास। लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है कि ये 25 वर्ष की उम्र में हरियाणा विधानसभा की सदस्य चुनी गई थी और दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री भी बनी थी। इंपॉर्टेंट क्या हो गया? दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? सुषमा स्वराज। और ये 2014 से लेकर 19 तक भारत की विदेश मंत्री भी रही थी। लेकिन 6 अगस्त 2019 को सुषमा स्वराज जी की मृत्यु हो जाती है दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में। ठीक है फ्रेंड, इतना काफ़ी आपके लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बत्तीसवां दीक्षांत समारोह कहाँ पर आयोजित किया गया? तो फ्रेंड ये कहाँ पर आयोजित किया गया? ये किया गया कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में। आंसर क्या हो गया? ए। और कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? ये है कुरुक्षेत्र में ही। और इस समारोह में क्या किया गया था? बच्चों को एम फिल, पी एच डी, स्नातकोत्तर, इन सभी की डिग्रियां बांटी गई थी। एक बात हमें याद रखनी है, जो के यू की यूनिवर्सिटी है इसके कुलपति कौन है? ये है प्रोफेसर के सी शर्मा। कौन? प्रोफेसर के सी शर्मा। हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा की कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो बताइए हरियाणा विधानसभा की कितनी सीटें आरक्षित हैं?
तो फ्रेंड ये हैं सत्रह। आंसर क्या हो गया? सी। देखो हरियाणा विधानसभा की कुल सीटें कितनी हैं? नब्बे। आरक्षित कितनी है उसमें से सत्रह। अगर बात करें लोकसभा की तो हरियाणा में लोकसभा की सीटें हैं कुल दस, आरक्षित कितनी है? दो। और बात करें राज्यसभा की, कुल सीटें कितनी है हरियाणा में? पाँच। और लोकसभा की वो दो सीटें कौन सी हैं जो आरक्षित हैं, ये भी पूछ लेते हैं एग्जाम में। तो एक तो है अंबाला और एक है सिरसा, यानी ये दो सीटें लोकसभा की आरक्षित है हरियाणा में। बात करें विधानसभा की सत्रह सीटों की, वो भी मैं बता देता हूँ। अंबाला में तो है मुलाना, यमुनानगर में साढौरा, कुरुक्षेत्र में शाहबाद, कैथल में गुल्ला, करनाल में नीलोखेड़ी, पानीपत में इसराना, सोनीपत में खरखोदा, जींद में नरवाना, सिरसा में कालनवाली, फतेहाबाद में रतिया, हिसार में उकलाना, भिवानी में भवानीखेड़ा, झज्जर में झज्जर की सीट, रोहतक में कलानौर, रेवाड़ी में बावल, गुड़गांव में पटौदी और पलवल में होडल। ये सीटें आरक्षित हैं किसके लिए? अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए। और हाँ, जो महेंद्रगढ़ है, फरीदाबाद है, पंचकुला है, नूंह है और चरखी दादरी है, इन पांच जिलों में एक भी सीट आरक्षित नहीं है अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा? आपसे पूछ लेगा हरियाणा में लोकसभा की कौन सी सीट आरक्षित है, अंबाला या सिरसा में से एक ऑप्शन में दे देगा और तीन दे देगा कोई अलग सीट। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? अंबाला ऑप्शन में तो अंबाला, सिरसा है तो सिरसा। अगर ये दोनों हैं तो तीसरा ऑप्शन मिलेगा आपको ए और बी दोनों, तो आपको लगाना है इन दोनों की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा के किस नेता का निधन हो गया? तो बताइए हाल ही में किस नेता की मृत्यु हो गई है? ये हुई है शमशेर सिंह सुरजेवाला। आंसर क्या होगा? बी। और ये कौन थे? रणदीप सिंह सुरजेवाला के पिता। ठीक है, और ये कौन सी पार्टी से हैं? कांग्रेस से। अब जान लेते हैं जो शमशेर सिंह सुरजेवाला है जिनकी मृत्यु हुई है, इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? नरवाना में गांव है सुरजा खेड़ा, वहां पे हुआ था 24 मार्च 1932 को। और मृत्यु कब हुई? 20 जनवरी 2020 को। कहाँ पे? दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में। और ये चार बार तो नरवाना से और एक बार कैथल से विधायक बने थे। इतना काफी है इनके लिए। अगला क्वेश्चन है, 2020 में हरियाणा के किस खिलाड़ी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड ये है रानी रामपाल। आंसर क्या होगा? डी। और ये क्या है? भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान। और ये कहाँ से हैं? कुरुक्षेत्र के शाहबाद से। ठीक है, अब बात पद्म पुरस्कार की आई है तो हमें पता होना चाहिए 2020 में पद्म पुरस्कार किसको किसको मिले। देखो पद्म पुरस्कार तीन तरह के होते हैं। नंबर एक तो पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर होता है पद्म श्री। जो पद्म विभूषण है ये मिला 2020 में सात व्यक्तियों को, और जो पद्म भूषण है ये मिला 16 व्यक्तियों को, और पद्म श्री मिला 118 व्यक्तियों को। अब देखो जो भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है वो कौन सा है?
भारत रत्न, ये है सबसे बड़ा पुरस्कार भारत का। दूसरे नंबर का कौन सा है? पद्म विभूषण। तीसरे का पद्म भूषण और चौथे नंबर पे है पद्म श्री। ये मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। जो पद्म भूषण मिला है सात व्यक्तियों को, उनके नाम मैं बता देता हूँ। नंबर एक पे तो है जॉर्ज फर्नांडिस, इनको मिला है मरणोपरांत, ये याद रखना है। अरुण जेटली, इनको भी मरणोपरांत मिला है, यानी मरने के बाद मिला है। उसके बाद है सर अनिरुद्ध जुगनाथ, और एक मिला है मैरी कॉम को, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर छन्नूलाल मिश्रा को मिला, और ये सुषमा स्वराज को, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हरियाणा के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। जो सुषमा स्वराज है इनको मिला मरणोपरांत कौन सा पुरस्कार? पद्म विभूषण। और सातवें नंबर पे मिला विश्वेशा तीर्थ को, ठीक है, इनको भी मिला मरणोपरांत। जो पद्म भूषण है वैसे तो मिला है ये सोलह व्यक्तियों को, लेकिन आपको तीन व्यक्ति तो जरूर याद रखनी है। पहला मनोहर पारिकर, पीवी सिंधु, इनका संबंध किससे है? बैडमिंटन से। वेणु श्रीनिवासन, ठीक है। और बात करें जो पद्मश्री पुरस्कार है ये मिला है 118 व्यक्तियों को, इनमें से आपको ये छह याद रखने हैं जरूर। सबसे पहले रानी रामपाल, ये महिला हॉकी टीम की कप्तान है, ये मैंने बता दिया। अदनान सामी सिंगर है, कंगना रनौत अभिनेत्री, जीतू राय, एकता कपूर और अब्दुल जब्बार, इनको मिला। जो अब्दुल जब्बार है इनको समझिए, जो उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी कांड हुआ था उसमें जो भी लोग पीड़ित हुए थे उनके न्याय के लिए लड़ाई लड़ी थी किसने? अब्दुल जब्बार ने। बस इतना काफी आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा हरियाणा के किस अधिकारी को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया? तो ये किसे किया गया बताइए? ये किया गया फ्रेंड ए और बी दोनों को, यानी आईपीएस ओमवीर सिंह को और कृष्ण मुरारी को, इन दोनों को किया गया है। ये दोनों पुलिस अधिकारी हैं। इनकी ड्यूटी कहाँ पे है? इस समय है इनकी ड्यूटी करनाल में, ठीक है फ्रेंड। अमेरिका की फोर्ब्स पत्रिका ने 2020 में दुनिया के सबसे प्रभावशाली लोगों में दुष्यंत चौटाला को कौन सा स्थान मिला? तो बताइए ये कौन सा स्थान मिला? तो फ्रेंड ये मिला है सातवां। आंसर क्या हो गया? बी। देखो यहाँ से कई क्वेश्चन बन गए। जो ये फोर्ब्स पत्रिका है ये कहाँ की है? अमेरिका की। और दुष्यंत चौटाला को कौन सा स्थान मिला? सातवां। और दुष्यंत चौटाला कौन है? इस समय हरियाणा के उप मुख्यमंत्री। और इनकी पार्टी का क्या नाम है? जेजेपी, यानी जननायक जनता पार्टी। और इनका चुनाव चिन्ह है चाबी, ठीक है फ्रेंड। और इसके साथ साथ दुष्यंत चौटाला सबसे कम उम्र के युवा सांसद भी हैं और हरियाणा की इस विधानसभा के सबसे कम उम्र के विधायक भी हैं। और फ्रेंड बात करें दुष्यंत चौटाला के विधानसभा क्षेत्र की, तो ये कौन सा है? उचाना कला। तो फ्रेंड हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने बुढ़ापा व विधवा पेंशन 2000 से बढ़ाकर कितने रुपए कर दिए हैं? तो कितने रुपए कर दिए बताइए? ये कर दी है 2250। आंसर क्या हो गया? बी। देखो पहले थी 2000, अब कितने रुपये बढ़ा दिए हैं? दो सौ पचास रुपये, यानी ढाई सौ रुपये। तो कितनी होगी अब? बाईस सौ पचास रुपये। अब देखो ये जो बाईस सौ पचास है ये कब से लागू होंगे? ये होंगे जनवरी से, यानी जो जनवरी की पेंशन है वो कब मिलेगी? फरवरी में। तो इसका मतलब जो बुढ़ापा व विधवा पेंशन है बाईस सौ पचास रुपये, ये आपको मिलेंगे फरवरी महीने में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी नगर पालिका को नगर परिषद का दर्जा दिया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा झज्जर। आंसर क्या होगा? डी। यानी अब झज्जर डिस्ट्रिक्ट में कितनी नगर परिषद होगी है? दो। एक तो खुद झज्जर होगी और एक होगी बहादुरगढ़। और एक डिस्ट्रिक्ट में दो नगर परिषद वाला झज्जर बन गया है चौथा जिला। इससे पहले पलवल में थी दो नगर परिषद, एक तो पलवल में थी, एक होडल में, और एक फतेहाबाद में थी, एक तो फतेहाबाद और एक टोहाना, और दो थी जींद में, एक तो जींद होगी और एक होगी नरवाना। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, अनीता कुंडू ने 1 जनवरी 2020 को विश्व की कौन से महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पर फतेह हासिल की? तो इसका आंसर क्या आएगा बताइए? इसका आंसर आ जाएगा दक्षिण अमेरिका। आंसर क्या हो गया? बी। देखो विश्व के सात महाद्वीप हैं, इनमें से छह महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटी पर फतेह हासिल कर ली है किसने? अनीता कुंडू ने। और इस बार कौन सी चोटी पर फतेह हासिल की? दक्षिण अमेरिका की अकोंकागुआ चोटी पर। ठीक है फ्रेंड, और जो अनीता कुंडू है ये है हिसार के फरीदपुर गांव से। और इसके अलावा अनीता कुंडू से एक और क्वेश्चन आता है कि चीन की तरफ से फतेह हासिल करने वाली भारत की पहली महिला कौन है? वो अनीता कुंडू, क्योंकि अनीता कुंडू ने नेपाल और चीन दोनों तरफ से माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है और कुल मिलाकर तीन बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ चुकी है अनीता कुंडू। अगला क्वेश्चन है, 2019 का junior freestyle wrestler of the year किसे मिला? तो ये किसे मिला है? तो फ्रेंड ये मिला है दीपक पुनिया को। आंसर क्या होगा? सी। और दीपक पुनिया कहाँ से हैं? भिवानी से। और ये अवार्ड किसने दिया? यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने। किसने? यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने। और इसके अलावा जो दीपक पुनिया है ये छियासी केजी में विश्व के नंबर वन रेसलर हैं। अगला क्वेश्चन है, 2020 में प्री बजट परामर्श बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? बताइए ये कहाँ पे की गई? ये की गई गुरुग्राम में। आंसर क्या होगा? डी। और इसकी अध्यक्षता किसने की? सीएम मनोहर लाल खट्टर ने। इसमें मनोहर लाल खट्टर ने क्या किया? जो भी सर्विस सेक्टर के विशेषज्ञ हैं उनकी बैठक बुलाई थी बजट से पहले और बजट के बारे में विचार विमर्श किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सीआईडी विभाग किसके पास है? बताइए ये किसके पास है? तो फ्रेंड ये है मनोहर लाल खट्टर के पास। आंसर क्या हो गया? ए। और इसके साथ साथ वित्त मंत्रालय भी किसके पास है? मनोहर लाल खट्टर के पास। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा हैंडबॉल टीम के नए कप्तान कौन बने हैं? तो बताइए ये कौन बने हैं? ये बने हैं वकील सिंह। आंसर क्या हो गया? ए। और ये कहाँ से हैं? कलायत से। और कलायत कहाँ पे है? ये पड़ता है कैथल में। ये तो बन गए कप्तान, और उप कप्तान कौन बने हैं? सुनील, जो कि हैं रोहतक से। ठीक है फ्रेंड। और बात करें हरियाणा हैंडबॉल महासंघ के महासचिव की, तो ये हैं डॉक्टर जुगमिंदर सिंह शोकंद। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा स्टेट सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में कौन सी टीम चैंपियन बनी? तो ये कौन सी टीम बनी? ये बनी फ्रेंड हिसार। हिसार ने किसको हराया? सोनीपत को। कितने से? चार एक से। ये जो चैंपियनशिप है ये कहाँ पे हुई? हिसार के एस्ट्रोटर्फ मैदान में। देखो तीन चैंपियनशिप हुई थी। एक थी हरियाणा स्टेट सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप जो कि थी सातवें नंबर की, और एक थी जूनियर, अकेली जूनियर, ये सब जूनियर, ये जूनियर, ये थी चौदहवें नंबर की, और एक है सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप, ये थी बत्तीसवें नंबर की। अब देखिए इनमें कौन विजयी रहा, इसके बारे में बता देता हूँ आपको। जो सब जूनियर है इसमें प्रथम रही हिसार, यानी कौन जीता? हिसार। और दूसरे नंबर पे सोनीपत, तीसरे पे कैथल। और जो जूनियर है उसमें प्रथम रहा सोनीपत, दूसरे पे कैथल, तीसरे पे हिसार। बात करें सीनियर की, सीनियर हॉकी चैंपियनशिप, इसमें प्रथम हिसार रहा, दूसरे पे सोनीपत, तीसरे पे रोहतक। ठीक है फ्रेंड, और इसकी pdf File का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेंगलोर में संपन्न हुई राष्ट्रीय योग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल किसने जीता? तो ये किसने जीता? ये जीता गीतांशु ने। आंसर क्या हो गया? बी। और गीतांशु कहाँ से हैं? ये है फरीदाबाद के साहूपुरा से। और जो राष्ट्रीय योग प्रतियोगिता है ये कहाँ पे हुई? बेंगलुरु में। कहाँ पे? बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन है, 2020 में हरियाणा विधानसभा का पहला सत्र कब से कब तक चलेगा? तो ये कब से कब तक चलेगा? 20 से लेकर 22 जनवरी तक, यानी तीन दिनों तक। अगला क्वेश्चन है, इनेलो पार्टी के नए प्रदेशाध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये कौन बन गए हैं? नफे सिंह राठी। और इनसे पहले कौन थे? बीरबल दास ढालिया। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने किस वर्ष को सुशासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाया? तो इसका आंसर क्या आएगा? आंसर आ जाएगा 2020। आंसर क्या होगा? बी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का लाल डोरा मुक्त होने वाला पहला गांव सिरसी कौन से जिले में आता है?
तो ये कौन से जिले में आता है? ये आता है करनाल में। आंसर हो गया सी। लाल डोरा मुक्त क्या होता है? उस पूरे गांव की जमीन का नाप ले लिया, गली का भी, मकानों का भी। इससे क्या होगा? कोई भी व्यक्ति अवैध कब्जा नहीं कर पाएगा और इसी को क्या कहते हैं? लाल डोरा मुक्त गांव। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला डिजिटल गांव गुरावड़ा किस जिले में है? तो ये किस जिले में है? ये है रेवाड़ी में। आंसर क्या होगा? सी। देखो जो गुरावड़ा गांव है ये हरियाणा का तो पहला डिजिटल गांव है, लेकिन भारत की बात करें तो भारत का पांचवा। अगर भारत का पांचवा है तो पूरे भारत का पहला कौन सा है? ये है गुजरात राज्य में सबरकांत जिले में एक गांव है जिसका नाम है अकोदरा। क्या? अकोदरा। और जो गुरावड़ा गांव है इसको डिजिटल गांव कब घोषित किया गया? 25 दिसंबर को। किसने किया? हमारे कानून जनसंचार मंत्री रविशंकर प्रसाद ने। क्वेश्चन है, हरियाणा फिल्म महोत्सव बोर्ड यानी हरियाणा फिल्म प्रमोशन बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये कौन बने हैं? ये बने हैं सतीश कौशिक। देखो हरियाणा फिल्म बोर्ड के तो हैं सतीश कौशिक, अगर भारत की बात करें तो ये कौन है? प्रसून जोशी। और जो हरियाणा फिल्म बोर्ड है इसको पहले किस नाम से जानते थे? हरियाणा फिल्म सेल। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर बनने वाली पूनम चौहान कौन से जिले से हैं? तो बताइए पूनम चौहान कौन से जिले से हैं? तो फ्रेंड ये है पलवल से। और पलवल में कौन से गांव से है? औरंगाबाद। क्या? औरंगाबाद। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने 29 दिसंबर को अटल किसान मजदूर कैंटीन की शुरुआत कौन सी मंडी से की? तो ये कौन सी मंडी से की? ये की करनाल मंडी से। आंसर क्या होगा? सी। अब देखो जो अटल किसान मजदूर कैंटीन है इसमें आपको खाने की 10 रुपये की प्लेट मिलेगी, यानी आपको नाश्ता सिर्फ 10 रुपये में मिलेगा। और यह स्कीम 5 जिलों की 25 मंडियों में शुरू की गई है। सबसे पहले कहाँ पे की गई, ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे? करनाल मंडी में। इसके अलावा ये की जाएगी करनाल, पंचकुला, भिवानी, फतेहाबाद और नूह में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 27 से लेकर 29 जनवरी को कहाँ पर मनाया जाएगा? तो बताइए ये कहाँ पे मनाया जाएगा? फ्रेंड ये मनाया जाएगा आदि बद्री में। आंसर क्या होगा? सी। अब देखो जो आदि बद्री है ये कहाँ पे है? कई बार एग्जाम में क्या करेगा, आदि बद्री नहीं देगा, दे देगा यमुनानगर। तो आंसर क्या हो जाएगा? यमुनानगर। क्यों? क्योंकि जो आदि बद्री है ये स्थान कहाँ पे है? यमुनानगर में। तो आंसर क्या हो गया? सी। और हाँ, जो सरस्वती महोत्सव है इसमें पर्यावरण को सुरक्षित रखने का संदेश दिया जाएगा और ये महोत्सव होगा पूर्ण रूप से इको फ्रेंडली। अगला क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, हरियाणा में बीजेपी पार्टी के नए प्रदेशाध्यक्ष कौन बने हैं? तो बताइए ये कौन बने हैं?
फ्रेंड ये बन गए हैं अरुण सूद। आंसर क्या होगा? सी। देखो इस समय नए तो बन गए हैं अरुण सूद, इनसे पहले कौन थे?
संजय टंडन।
ठीक है, ये तो बात होगी हरियाणा में बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष की। पूरे भारत में कौन है? तो फ्रेंड पूरे भारत में बीजेपी का अध्यक्ष है जेपी नड्डा। कौन? जेपी नड्डा। ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे रखी है, इसकी pdf File का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, 26 जनवरी 2020 गणतंत्र दिवस पर मनोहर लाल खट्टर कहाँ पर ध्वज फहराएंगे? तो बताइए जो मनोहर लाल खट्टर है ये कहाँ पर ध्वज फहराएंगे? तो फ्रेंड ये फहराएंगे जींद में। कहाँ पे? जींद में। अब ये तो बात होगी हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर की, जो कि फहराएंगे जींद में ध्वज 26 जनवरी को। अब हमें कुछ और नेताओं के बारे में पता होना चाहिए कि वो कहाँ पर ध्वज फहराएंगे, जैसे दुष्यंत चौटाला, हमारे राज्यपाल। ठीक है, अब इसको समझो थोड़ा। देखो जो 26 जनवरी 2020 में गणतंत्र दिवस है ये हरियाणा में कहाँ पे मनाया जाएगा? ये राज्य स्तरीय मनाया जाएगा अंबाला में। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि हरियाणा में राज्य स्तरीय गणतंत्र दिवस 2020 कहाँ मनाया गया? तो आंसर आ जाएगा अंबाला। और यहाँ पर यानी अंबाला में राष्ट्रीय ध्वज कौन फहराएंगे? हमारे सत्तरवें राज्यपाल सत्यदेव नारायण। अंबाला का पता लग गया, कौन फहराएंगे? सत्यदेव नारायण, जो कि हमारे राज्यपाल। और मुख्यमंत्री का मैंने बताया था, ये फहराएंगे जींद में। और जो हमारे विधानसभा के अध्यक्ष हैं ज्ञानचंद गुप्ता, ये फहराएंगे कुरुक्षेत्र में। और जो हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष हैं रणवीर गंगवा, ये फहराएंगे रोहतक में। जो दुष्यंत चौटाला है जो कि हमारे उप मुख्यमंत्री, ये फहराएंगे करनाल में। गृह मंत्री अनिल विज फहराएंगे पंचकुला में। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुज्जर ये फहराएंगे सिरसा में। देखो इससे ना आपको एक पॉइंट और याद हो रहा होगा, जो कंवरपाल है ये हो गए शिक्षा मंत्री, इसी तरह अनिल विज क्या है गृह मंत्री, और इसी तरह मूलचंद शर्मा ये फहराएंगे गुरुग्राम में। और मूलचंद शर्मा कौन है? हमारे परिवहन मंत्री। ठीक है फ्रेंड, ये सारी जानकारी आपको याद रखनी है। जो हमारे विद्युत मंत्री हैं कौन? रंजीत सिंह, ये फहराएंगे फतेहाबाद से। कृषि मंत्री हैं जो जयप्रकाश दलाल, ये फहराएंगे फरीदाबाद में। और जो हमारे सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री हैं ओम प्रकाश यादव, ये फहराएंगे हिसार से। और जो महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री हैं कमलेश ढांडा, ये फहराएंगे पानीपत से। और इसके अलावा अनूप धानक, ये फहराएंगे सोनीपत से। और जो हमारे खेल मंत्री हैं संदीप सिंह, ये फहराएंगे चरखी दादरी से। लेकिन इनमें से इंपॉर्टेंट कौन सा है मैं बता देता हूँ। एक तो राज्यपाल, एक मुख्यमंत्री, एक उप मुख्यमंत्री और एक है हमारे विधानसभा के स्पीकर यानी विधानसभा के अध्यक्ष। ये चार तो आपको जरूर याद रखनी है कि कहाँ से झंडा फहराएंगे। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर रन फॉर यूथ मैराथन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया?
फ्रेंड ये किया गया रेवाड़ी में। आंसर क्या हो गया? बी। और इसको हरी झंडी दिखाकर शुरू किया था मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि हमारे हैं सीएम। किसने? मनोहर लाल खट्टर ने। अगला क्वेश्चन है, रोम रैंकिंग रेसलिंग 2020 में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो बताइए इनमें से स्वर्ण पदक किसने जीता? तो फ्रेंड ये जीता है डी, उपरोक्त सभी, यानी बजरंग पूनिया ने भी, विनेश फोगाट ने भी और रवि कुमार ने भी। देखो बजरंग पूनिया ने जीता पैंसठ के जी में, विनेश फोगाट ने तिरपन के जी में और जो रवि कुमार है इन्होंने जीता इकसठ के जी में। अब देखो जो रोम रैंकिंग रेसलिंग है ये चली 15 से लेकर 18 जनवरी 2020 तक। कहाँ पे? इटली में। कहाँ पे? इटली में। वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी देख लेना। बजरंग पूनिया ने किसको हराया? अमेरिका के जॉर्डन ओलिवियर को। कितने से? चार तीन से। वैसे तो आपको पता ही होगा बजरंग पुनिया कहाँ से हैं, झज्जर के खुदान से। विनेश फोगाट हैं चरखी दादरी के बलाली गांव से। देखो हुआ क्या था, जो सूरजकुंड था ना उसका निर्माण दसवीं सदी में कराया गया था, दसवीं सदी में, यानी आज से लगभग एक हजार साल पहले। और किसने करवाया? ये करवाया था तोमर वंश के शासक अनंगपाल द्वितीय। कौन? अनंगपाल द्वितीय। ये यहाँ पर लिख भी रखा मैंने, ये रहा। और इसी का दूसरा नाम था सूरजमल। क्या नाम था? सूरजमल। अब देखो इसका नाम सूरजकुंड क्यों रखा? क्योंकि ये ना सूरजकुंड की आकृति का बनाया गया है ऐसे, ठीक है। और जो तोमर शासक थे ना, ये क्या करते थे? सूर्य देवता की पूजा करते थे, इसलिए इन्होंने बनाया सूरजकुंड सूर्य की आकृति का। और दूसरा कारण हो सकता है जो सूरजमल है इनके नाम में भी सूरज है, इसलिए इस कुंड का नाम रखा गया सूरज कुंड। और जो सूरज कुंड है ये कहाँ पे है? एक गांव है सूरज कुंड जो पड़ता फरीदाबाद में, वहां पे है सूरज कुंड। ये जो अकेला कुंड है ना ये छः एकड़ में है, ठीक है। और वैसे बात करें सूरज कुंड का मेला, ये निन्यानवे एकड़ में लगता है, 99 एकड़ में। इतना तो मैंने बता दिया। सूरज कुंड कहाँ पे है? फरीदाबाद के सूरजकुंड गांव में। जो सूरजकुंड गांव है ना ये दक्षिणी दिल्ली से सिर्फ आठ किलोमीटर दूर है। पहले क्या होता था, जहाँ पर ये सूरजकुंड है यहाँ पर तोमर वंश के राजाओं की क्या होती थी? राजधानी। और एक बात और, दसवीं सदी में दो चीज़ें बनवाई गई थी, एक तो मंदिर बनवाया गया था और एक ये सूरज कुंड। लेकिन समय के साथ मंदिर तो नष्ट हो गया, सिर्फ सूरज कुंड बचा है यहाँ पे। आगे समझ में एक बार फिर देख लेते हैं। सूरज कुंड का निर्माण हुआ दसवीं सदी में, किसने करवाया? तोमर वंश के शासकों ने। वो शासक कौन था? अनंगपाल। और इस अनंगपाल को ही कहा जाता है सूरजमल। और जो तोमर वंश के शासक थे ये सूर्य की पूजा करते थे, ठीक है, इसीलिए इन्होंने करवाया सूरजकुंड का निर्माण। और ये सूरजकुंड छह एकड़ में फैला हुआ है, लेकिन जो सूरजकुंड का मेला है ये निन्यानवे एकड़ में लगता है। एकड़ का मतलब क्या होता है लोकल भाषा में? एक किला, एक एकड़ मतलब एक किला। और जो सूरजकुंड है ये दक्षिणी दिल्ली से सिर्फ आठ किलोमीटर दूर है।
इतना आ गया समझ में? एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, सूरजकुंड का मेला कहाँ पे लगता है? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, ये लगता है फरीदाबाद में। अगर गांव का नाम पूछ ले तो सूरजकुंड। हो गया क्लियर। अब बात करते हैं सूरजकुंड के मेले की। देखो सरकार ने क्या सोचा उन्नीस सौ सतासी में कि सूरजकुंड में एक मेला लगाते हैं जिसका नाम रख दिया सूरजकुंड। उस टाइम इसकी शुरुआत एक साधारण मेले के रूप में हुई थी जो एक से लेकर पंद्रह फरवरी तक मनाया गया। परंतु दो साल बाद उन्नीस सौ नवासी में सरकार क्या करती है, इसको एक शिल्प मेले के रूप में मनाना शुरू कर देती है। और उन्नीस सौ नवासी में ही ये एक राज्य को बुलाती है थीम स्टेट के रूप में, क्या? राजस्थान। तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन गया कि सूरजकुंड मेले का पहला थीम स्टेट कौन था? ये बन गया राजस्थान। कब बना? उन्नीस सौ नवासी में। एक बार फिर देखिए, सूरजकुंड मेले की शुरुआत हुई उन्नीस सौ सतासी में। उस टाइम ये साधारण मेले के रूप में मनाया जाता था। उन्नीस सौ नवासी में ये शिल्पी मेले के रूप में मनाया जाने लगा। और पहला थीम स्टेट किसे बुलाया गया? राजस्थान को। अब देखो थीम स्टेट क्या होता है। अब जैसे राजस्थान बुला लिया थीम स्टेट के रूप में, तो क्या करेंगे, जो राजस्थान की कला संस्कृति है ना, उसको इस मेले में दिखाएंगे, इसी को कहते हैं थीम स्टेट। ठीक है। और शिल्प क्या होता है? शिल्प में होता है किसी देश या किसी राज्य की कला संस्कृति को दिखाना, इसी को कहते हैं शिल्प मेला। होगा क्लियर आपको इतना? अब देखो थीम स्टेट तो बुलाने लग गए, फिर सोचा कि हमें फोकस कंट्री को भी बुलाना चाहिए, यानी किसी दूसरे देश को भी इनवाइट करना चाहिए हमारे सूरजकुंड के मेले में। तो इसलिए सरकार ने 2009 में फोकस कंट्री के रूप में किसे बुलाया? इजिप्ट यानी मिस्र देश को। मिस्र देश को बुलाती है, लेकिन उसके सभी सदस्य नहीं आ पाते हैं किसी कारणवश। इसीलिए जो 2009 का सूरजकुंड का मेला था, इसमें जो फोकस कंट्री आया था उसे क्या कहा गया? आंशिक रूप से, यानी उसका कुछ अंश ही आ पाया, यानी कुछ सदस्य आ पाए, इसलिए कहा गया आंशिक रूप से। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि सूरजकुंड के मेले में आंशिक रूप से भाग लेने वाला पहला देश कौन सा था? तो आंसर हो जाएगा इजिप्ट यानी मिस्र। कब लिया? 2009 में। हो गया इतना क्लियर। उसके बाद क्या हुआ, 2012 में फिर से एक देश बुलाया, कौन? थाईलैंड, फोकस कंट्री के रूप में। लेकिन यह पूर्ण रूप से पहला फोकस कंट्री था। क्यों? क्योंकि इसमें इसके सभी सदस्यों ने भाग लिया था। ठीक है फ्रेंड, तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या बनेगा कि सूरजकुंड के मेले में पूर्ण रूप से पहला फोकस कंट्री कौन सा था? तो कौन सा था? थाईलैंड। और ये कब आया था? 2012 में। उसके बाद सरकार क्या करती है, 2013 से जो सूरजकुंड का मेला है इसको अंतर्राष्ट्रीय रूप में मनाना शुरू कर देती है। यानी इसका हर साल एक थीम स्टेट होता है और एक होता है फोकस कंट्री, जिनकी कला व संस्कृति को सूरजकुंड के मेले में दिखाया जाता है। यहाँ तक आ गया आपको बात समझ में। अब देखते हैं आगे। ये बात मैंने बताई थी, सूरजकुंड का मेला फरीदाबाद में लगता है। ये लगता है एक से पंद्रह फरवरी तक, लेकिन अब कुछ सालों से इसकी डेट आगे पीछे हो जाती है, लेकिन लगता ये फरवरी के महीने में ही है। अब बात कर लेते हैं इस बार के सूरजकुंड मेले की, यानी 2020 के। ये शुरू हो चुका है एक फरवरी से, एक फरवरी से शुरू हो चुका है। ये चलेगा 16 फरवरी तक। और ये कौन से नंबर का है? चौंतीसवें नंबर का। और इस मेले का उद्घाटन कर दिया है हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। अब एक बात समझने वाली है, इसका उद्घाटन कर दिया किसने? रामनाथ कोविंद ने। लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? ये करेंगे हमारे राज्यपाल कौन? सत्यदेव नारायण। तो ये दोनों अलग-अलग क्वेश्चन हो गए कि सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किसने किया? रामनाथ कोविंद ने। लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? हमारे राज्यपाल सत्यदेव नारायण। और ये कौन से नंबर के राज्यपाल हैं? सत्रहवें नंबर के। अब हमें उद्घाटन का पता लग गया और इसकी अध्यक्षता का पता लग गया, लेकिन इसके साथ साथ हमें कुछ और व्यक्तियों के नाम भी पता होने चाहिए, जैसे हरियाणा के पर्यटन मंत्री कौन है? कंवरपाल गुज्जर। और हरियाणा पर्यटन के चेयरमैन यानी अध्यक्ष कौन है? रणधीर सिंह गोलन। कौन? रणधीर सिंह गोलन। और जो रणधीर सिंह गोलन है, इन्होंने चुनाव लड़ा था पुंडरी से, निर्दलीय, और जीते थे ये। हरियाणा के मुख्यमंत्री पता ही आपको, मनोहर लाल खट्टर। लेकिन हिमाचल के मुख्यमंत्री का भी पता होना चाहिए, तो ये कौन है? जयराम ठाकुर। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम क्यों पता होना चाहिए? क्योंकि इस बार यानी 2020 में हमारा थीम स्टेट है हिमाचल प्रदेश और फोकस कंट्री है उज्बेकिस्तान। और उज्बेकिस्तान से उज्बेकिस्तान दूतावास के राजदूत आएंगे, जिनका नाम है फरहाद आर्जिएव। ये आपको याद रखना है। तो आपको पता लग गया 2020 के सूरजकुंड मेले का फोकस कंट्री कौन है? उज्बेकिस्तान। और थीम स्टेट है हिमाचल प्रदेश। और जो हिमाचल प्रदेश है ये, इससे एक पॉइंट और बनता है, ये पिछली बार उन्नीस सौ छियानवे में थीम स्टेट बना था। कब? उन्नीस सौ छियानवे में। उसके बाद बना 2020 में, यानी ये 23 साल बाद थीम स्टेट बना है। इसलिए एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि हिमाचल प्रदेश कितने साल बाद दोबारा थीम स्टेट बना है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 23 साल बाद। तो हो गया क्लियर आपको इतना। और फ्रेंड ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे रखी है। और फ्रेंड अगर आप इसी तरह की डिटेल हरियाणा जीके की चाहते हैं तो हमने एक बुक तैयार कर रखी है जिसका कवर आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं और हमारा मोबाइल नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिख रहा होगा। और फ्रेंड हरियाणा के एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स की pdf File का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो उन्हें भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जितनी भी pdf है और बुक है हमने सभी को पूरी डिटेल में बता रखा है। इससे क्या होगा, आपको एक तो समझने में आसानी होगी और लंबे समय तक आपको वो क्वेश्चन याद रहेगा और आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी नहीं कटेगा। अब हमने बात कर ली सूरजकुंड के मेले की, कौन से 2020 की। लेकिन एग्जाम में क्या होता है, कई बार पिछले सूरजकुंड मेले से क्वेश्चन पूछ लेता है, इसलिए हमें करीब एक से दो साल पीछे वाले सूरजकुंड मेले के बारे में पता होना चाहिए। 2020 के बारे में बात कर ली तो अब कर लेते हैं 2019 के बारे में। जो 2019 का सूरजकुंड मेला था ये था 33वें नंबर का और ये चला 1 फरवरी से 17 फरवरी तक। इसमें हमें पता होना चाहिए थीम स्टेट और फोकस कंट्री। थीम स्टेट था महाराष्ट्र, फोकस कंट्री था थाईलैंड। और जो 2018 वाला सूरजकुंड का मेला था ये था 32वें नंबर का और इसमें थीम स्टेट था उत्तर प्रदेश और फोकस कंट्री था किर्गिस्तान। और 2017 वाला सूरजकुंड का मेला इकतीसवें नंबर का था, इसमें थीम स्टेट था झारखंड और फोकस कंट्री था मिस्र यानी इजिप्ट। और जो इजिप्ट है ये 2009 में क्या बना था, आंशिक रूप से फोकस कंट्री। याद आ गया आपको? बस इतना काफ़ी आपके लिए। और जो अब 2020 का सूरजकुंड का मेला चल रहा है इसमें ना करीब 40 देश हिस्सा लेंगे। आपके लिए इम्पोर्टेंट ये नहीं है, आपके लिए इम्पोर्टेंट है इसमें पहली बार जो इंग्लैंड के कलाकार हैं ना, शिल्पकार हैं, ये भी भाग लेंगे। तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन गया, ऐसा कौन सा देश है जिसके शिल्पकार पहली बार सूरजकुंड के मेले में भाग लेंगे? तो आंसर क्या हो जाएगा, इंग्लैंड। अगर इंग्लैंड ऑप्शन में ना हो तो आंसर होगा यूरोप। यूरोप या फिर इंग्लैंड एक दिया मिलेगा, ठीक है। यूरोप तो हो गया महाद्वीप और इंग्लैंड हो गया देश। और ये कुछ देश हैं जो सूरजकुंड के मेले में हिस्सा लेंगे। इसकी Pdf आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और जो सूरजकुंड का मेला है इसको कौन आयोजित करता है? इसे करते हैं सूरजकुंड मेले के प्राधिकरण, हरियाणा व केंद्रीय पर्यटन मंत्री और हमारा विदेश मंत्रालय। और यहीं से क्वेश्चन और बन जाता है, जो भारत के पर्यटन मंत्रालय के सचिव हैं वो कौन है? योगेंद्र त्रिपाठी। हरियाणा में 26 मार्च 2020 को कितनी सीटों पर राज्यसभा सीट के लिए वोटिंग होगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा दो सीट। आंसर क्या हो गया? बी। अब हमें पता होना चाहिए ये दो सीट कौन सी हैं। एक तो है कुमारी सैलजा की, ठीक है, और दूसरी है राज्यसभा सांसद राम कुमार कश्यप की, जिन्होंने हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले इस्तीफा दे दिया था और बीजेपी की पार्टी ज्वाइन कर ली थी और इंद्री विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा था और जीत भी गए थे। और इन दोनों सीट का कार्यकाल 9 अप्रैल को समाप्त हो रहा है। कौन सी दो सीट? एक तो राम कुमार वाली और दूसरी कुमारी सैलजा वाली। कुमारी सैलजा है कांग्रेस पार्टी से अब इसे समझो थोड़ा सा। 6 मार्च को चुनाव आयोग नोटिस जारी करेगा, उसके बाद 13 मार्च तक नामांकन भर सकते हैं और फिर 16 मार्च को नामांकन की स्क्रूटनी होगी और उसके बाद 18 मार्च तक नामांकन वापस लिया जा सकता है और फिर फाइनली 26 मार्च 2020 को मतदान होगा 9 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक और इसी दिन 5 बजे गिनती होगी। अब देखो, जो राज्यसभा है इसमें वोट कौन देता है? उस राज्य की विधानसभा के सदस्य। ठीक है फ्रेंड, हरियाणा की विधानसभा में कितने सदस्य हैं? 90, यही वोट करेंगे। अब इसका गणित समझो। बीजेपी पार्टी के हैं 40 सदस्य, 7 निर्दलीय जो बीजेपी के साथ हैं, 10 सदस्य जेजेपी के, ये भी हैं बीजेपी के साथ। टोटल कितने हो गए? सत्तावन। कांग्रेस के 31 हैं, एक इनेलो का हो गया, एक हो गया हलोपा का। कुल मतदान होगा 2 सीटों पर। अब इसे समझो थोड़ा, बीजेपी के पास होगी सत्तावन सीटें, कांग्रेस के पास 31। अगर 32 घटा दे तो कितनी बच गई? 25। और इधर कितनी है कांग्रेस की? 31। तो इसका मतलब बीजेपी एक सीट दे सकती है राज्यसभा की, अगर बहुमत के हिसाब से बात करें तो एक तो कांग्रेस को देनी पड़ेगी, क्योंकि एक सीट के बाद बीजेपी के पास बच जाएंगे 25। अगर बीजेपी इनेलो और हरियाणा लोकहित पार्टी के 2 सदस्य भी मिलाती है तो भी 27 होंगे, जबकि कांग्रेस के कितने हैं? 31। तो एक सीट बहुमत के हिसाब से कौन जीत जाएगी? कांग्रेस। इसका मतलब एक तो बीजेपी का बनेगा और एक बनेगा कांग्रेस का। ठीक है फ्रेंड, और इससे रिलेटेड जो राज्यसभा है इसमें कुल सीटें होती हैं 250 और हरियाणा में कितनी सीटें राज्यसभा की? 5। और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है 6 वर्ष। अब हमें पता होना चाहिए कि उन 5 सीटों पर इस समय कौन सांसद है। नंबर 1 तो है देवेंद्र पाल वत्स, ये बीजेपी के हैं, इनका कार्यकाल है अप्रैल 2024 तक। वीरेंद्र सिंह, ये बीजेपी के हैं, इनका कार्यकाल है अगस्त 2020 तक, लेकिन इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। सुभाष चंद्रा निर्दलीय हैं। कुमारी सैलजा ये कांग्रेस की हैं, इनका कार्यकाल समाप्त हो रहा है 9 अप्रैल 2020 को। जो पांचवी सीट है ये किसकी है? राम कुमार कश्यप की, इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया था, इसलिए क्या है? खाली। ये मैंने बता दिया, राम कुमार कश्यप ने इस्तीफा देकर हरियाणा का विधानसभा चुनाव लड़ा, कहाँ से? इंद्री से, और जीत गए। कौन सी पार्टी से? बीजेपी से। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट है। 2020 के एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो बताइए भारत कौन से स्थान पर रहा? ये रहा फ्रेंड तीसरे पे। आंसर क्या हो गया? सी। अब देखो भारत तीसरे स्थान पे रहा तो पहले और दूसरे का भी पता होना चाहिए। देखिए पहले स्थान पर रहा जापान, दूसरे पे ईरान, तीसरे पे इंडिया यानी भारत। अब बात करें मेडल की, जापान ने जीते 16, जिसमें 8 गोल्ड, 4 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज। ईरान ने जीते 17, जिसमें 7 गोल्ड, 3 सिल्वर और 7 ब्रॉन्ज यानी कांस्य पदक। भारत की बात करें, भारत ने जीते तो 20 हैं, लेकिन गोल्ड सिर्फ 5 जीते हैं, 6 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज मेडल। इसी के साथ रहा भारत तीसरे नंबर पे। लेकिन हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हरियाणा के खिलाड़ी कि किन खिलाड़ियों ने पदक जीता। तो फ्रेंड, पुरुष फ्री स्टाइल कुश्ती की बात करें तो उसमें सत्तावन के जी में रवि कुमार दहिया ने गोल्ड मेडल जीता, सत्तावन के जी में बजरंग पूनिया ने जीता सिल्वर मेडल, छियासी के जी में दीपक पूनिया ने जीता ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक, सतानवे के जी में सत्यव्रत काद्यान ने जीता सिल्वर मेडल। और बात करें मेंस ग्रीको रोमन की, इसमें बहत्तर के जी में आदित्य कुंडू ने जीता ब्रॉन्ज मेडल। और इसके अलावा वुमेन फ्री स्टाइल की बात करें तो 50 के जी में निर्मला देवी ने सिल्वर जीता, तिरपन के जी में विनेश फोगाट ने ब्रॉन्ज मेडल जीता, पचपन के जी में अंशु मलिक ने ब्रॉन्ज मेडल जीता, उनसठ के जी में सरिता मोर ने गोल्ड जीता, क्या गोल्ड मेडल। और इसके अलावा पैंसठ के जी में साक्षी मलिक ने सिल्वर जीता और अड़सठ के जी में दिव्या काकरन ने गोल्ड मेडल जीता। ठीक है फ्रेंड, इसकी pdf File का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे डाउनलोड कर लेना, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में A E P S A T M सेवा कहाँ शुरू की गई? तो बताइए ये कहाँ पे शुरू की गई? तो फ्रेंड ये शुरू की गई है डाकघरों में। आंसर क्या होगा? बी। देखो हरियाणा में कुल 513 डाकघरों में ये सेवा शुरू की गई है। अब देखो ए ई पी एस इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आधार अनब्लेड पेमेंट सिस्टम। इसके अंतर्गत क्या होगा, जो डाकघर है ना, इसमें एटीएम मशीन लगाई जाएंगी जिसके द्वारा कोई भी बैंक धारक सौ रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक एक बारी में निकाल सकता है। इसके लिए आपको किसकी ज़रूरत पड़ेगी? अपने आधार कार्ड की और फिंगरप्रिंट की। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के कितने डाकघरों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के खाताधारकों के लिए A E P S A T M सेवा शुरू कर दी है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा छब्बीस सौ तिरानवे। आंसर क्या होगा? सी। अब देखो हरियाणा में कुल डाकघर कितने हैं? छब्बीस सौ तिरानवे, और इन सभी में ए ई पी एस सेवा शुरू कर दी गई है। तो आपके लिए क्वेश्चन और बन गया कि हरियाणा में डाकघरों की संख्या कितनी है? ये है छब्बीस सौ तिरानवे। और ये मैंने बता ही दिया है कि आप सौ रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक एक बारी में निकलवा सकते हैं। आपको चाहिएगा आधार कार्ड और अपना फिंगरप्रिंट।
ठीक है फ्रेंड, और इसके लिए डाकघर कोई भी चार्ज नहीं करेगा, यानी ये सेवा बिल्कुल फ्री है। और इसकी डिटेल भी मैंने यहाँ पे दे दी है। इसी तरह मैंने तीन महीने, छः महीने और बारह महीने के Haryana current affair की Pdf File में दे रखी है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने प्रोफेसर राजवीर सिंह को किस यूनिवर्सिटी का नियमित कुलपति नियुक्त किया है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा एम डी यू। आंसर क्या होगा? सी। और यह कहाँ पे है? रोहतक में। जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी है ये कुरुक्षेत्र में है, और सी डी एल यू ये सिरसा में है, और H S U Haryana sports university ये है सोनीपत के राई में, और ये हरियाणा की एकमात्र स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है। और जो राजवीर सिंह हैं इनको तीन साल के लिए बनाया गया है एम डी यूनिवर्सिटी का कुलपति। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में किस निर्दलीय विधायक ने बीजेपी से समर्थन वापस ले लिया है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा बलराज कुंडू। आंसर क्या होगा? बी। जो बलराज कुंडू हैं ये महम विधानसभा सीट से विधायक थे। कौन से? निर्दलीय। इन्होंने बीजेपी पार्टी से समर्थन वापस ले लिया है। बात करें अभय चौटाला, ये ऐलनाबाद से विधायक हैं और इनकी पार्टी का नाम है इनेलो, और ऐलनाबाद पड़ता है सिरसा में। बलराज कुंडू मैंने बता दिया। दुष्यंत चौटाला ये उचाना से विधायक हैं और ये हमारे उप मुख्यमंत्री भी हैं और उचाना पड़ता है जींद में। गोपाल कांडा ये सिरसा से विधायक हैं और इनकी पार्टी का नाम क्या है? हरियाणा लोकहित पार्टी। सुषमा स्वराज के नाम पर कहाँ के गवर्नमेंट कॉलेज का नाम रखा जाएगा? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा बल्लभगढ़। आंसर क्या हो गया? बी। देखो जो बल्लभगढ़ है इसका नया नाम क्या है? बलरामगढ़। देखो इसका नाम तो क्या बलरामगढ़, लेकिन जो मेट्रो स्टेशन है इसका नाम क्या है? राजा नाहर सिंह। ठीक है, और जो सुषमा स्वराज हैं इनका संबंध है अंबाला से, और अभी-अभी जो अंबाला का बस स्टैंड है उसका नाम भी किसके नाम पे रखा गया? सुषमा स्वराज के। कब? चौदह फरवरी को। और चौदह फरवरी के दिन ही होता है सुषमा स्वराज जी का जन्म। ठीक है फ्रेंड, इतना आपको ध्यान में रखना है। और ये कौन है? हमारी पूर्व विदेश मंत्री, अब इनकी मृत्यु हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बावन केजी में वर्ल्ड के नंबर वन बॉक्सर बन गई हैं? तो ये कौन बने हैं बताइए।
तो फ्रेंड ये बनी है अमित पंघाल। आंसर क्या हो गया? बी। और अमित पंघाल कहाँ से हैं? रोहतक से। अगर गांव का नाम पूछें तो क्या है? मायना। ठीक है फ्रेंड, ये बॉक्सर हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने किन खिलाड़ियों को 12 से बीस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की शुरुआत की है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? देखो फ्रेंड, जो हरियाणा सरकार है वो 12 से लेकर बीस हजार रुपये किन को देगी मासिक पेंशन? जो तीनों बातें पूरी करते होंगे। कौन कौन सी? नंबर एक तो उस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई पदक जीता हो, ठीक है, और उसकी एज 30 साल से अधिक हो, और उसके अलावा उस खिलाड़ी ने रिटायरमेंट ले ली हो, यानी इसके बाद वो खेल नहीं खेलेगा। जो खिलाड़ी ये तीनों चीज़ें पूरी करेगा उसको पेंशन दी जाएगी कितनी? 12 से बीस हज़ार रुपये तक। ठीक है फ्रेंड, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? उपरोक्त सभी। आंसर क्या हो गया? डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भिवानी के किस गांव से हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा तिगड़ाना। आंसर क्या हो गया? सी। तो आंसर क्या हो गया? तिगड़ाना गांव। देखो जो तोशाम है, मिताथल है, राखीगढ़ी है और तिगड़ाना, इन सभी जगह हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं। लेकिन हमें क्या बताना था, हाल ही में कहाँ से अवशेष मिले हैं? तिगड़ाना से। तो आंसर क्या होगा? सी। अब एग्जाम में ये पूछ सकता है ये कहाँ पे है? जो तिगड़ाना है ये है भिवानी में, तोशाम मिताथल ये भी कहाँ पे है? भिवानी में। जो राखीगढ़ी है ये पड़ता है हिसार में। अगर पूछे कि तिगड़ाना से कौन से अवशेष मिले हैं तो ये मिले हैं मन के, मिट्टी के बर्तन, अर्धकीमती पत्थर, तांबे की वस्तुएं, पेस्ट मटेरियल की हरे रंग की चूड़ियाँ। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कियाजोस्को पर फतेह हासिल करने वाले कपिल ठाकुर किस जिले से हैं? तो बताइए ये किस जिले से हैं? तो फ्रेंड ये हैं सोनीपत से। आंसर क्या होगा? डी। अगर इससे भी गहराई में पूछें तो ये है सोनीपत के गोहाना से, और ये रहते हैं गोहाना में उत्तम नगर में। जो कपिल ठाकुर हैं इन्होंने इस समय तो चढ़ी है ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी कियाजोस्को, जिसकी ऊंचाई है तिहत्तर सौ बावन फीट। लेकिन इससे पहले ये जो यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है एल्ब्रुस, उस पर भी चढ़ चुके हैं और इनका लक्ष्य है सेवन समिट का है, यानी जो विश्व के सात महाद्वीप हैं उनकी सबसे ऊंची जो सात चोटियां हैं उन पर ये चढ़ाई करेंगे, जिसमें से दो पे ये चढ़ चुके हैं, पांच रहती हैं। और हाँ, ये क्या है? हरियाणा पुलिस में एसआई, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने दूसरी अटल किसान मजदूर कैंटीन की शुरुआत कौन से जिले में की है? तो बताइए ये कौन से जिले में की है?
ये की है फ्रेंड पंचकुला में। आंसर क्या होगा? डी। अब दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि ये दूसरी की गई है पंचकुला में, तो पहली कहाँ पे की गई थी? तो पहली की गई थी करनाल में। देखो सरकार ना पांच जिलों में पच्चीस कैंटीनें खोलेगी, ठीक है, जिसमें से दो जिलों में तो खोल दी हैं, अब रहते हैं तीन। अब बात पांच जिलों की आई है तो हमें पता होना चाहिए वो पांच जिले कौन से हैं। एक करनाल, एक पंचकुला, भिवानी, फतेहाबाद और नूह। इन पांच जगह पच्चीस कैंटीनें खुलेंगी। और जो ये योजना है इसकी शुरुआत कब हुई थी अगर पूछे तो ये हुई थी उनतीस दिसंबर को, यानी उनतीस दिसंबर 2019 को। कहाँ पे? करनाल कैंटीन से। किसने की? मनोहर लाल खट्टर ने। और इस योजना में किसानों को दस रुपये में थाली दी जाएगी, ठीक है, कितने रुपए में? सिर्फ दस रुपये में। अगला क्वेश्चन है, छियालीसवीं पुरुष व महिला जूनियर नेशनल कबड्डी प्रतियोगिता कहाँ पर हुई? तो ये कहाँ पे हुई बताइए? तो फ्रेंड ये हुई है एमडीयू। आंसर क्या होगा? ए, यानी महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी में। अब ये तो पता लग गया ये कहाँ पे हुई, अब हमें ये भी पता होना चाहिए ये जीती किसने। देखो जो महिला वाली है ये तो जीती हरियाणा ने, किसको हराया? एस ए आई को। किसको? एस ए आई। अब एस ए आई की फुल फॉर्म क्या होती है? स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसे हिंदी में कहते हैं भारतीय खेल प्राधिकरण, ठीक है। यानी महिला वाला तो जीता हरियाणा ने, दूसरे पे रहा एस ए आई। अब बात करें पुरुष की, जो पुरुष जूनियर नेशनल कबड्डी प्रतियोगिता है ये जीती एस ए आई ने। किसको हराया? उत्तर प्रदेश को। किसको? उत्तर प्रदेश को। और जो प्रतियोगिता है ये किसने संपन्न करवाई? ये करवाई थी हरियाणा एमेच्योर कबड्डी फेडरेशन ने। अब बात हरियाणा एमेच्योर कबड्डी फेडरेशन की आई है तो उसके अध्यक्ष का हमें पता होना चाहिए, तो ये कौन है? कृष्णलाल पवार। और जो कृष्णलाल पवार हैं ये हमारे पहले परिवहन मंत्री होते थे। और इस प्रतियोगिता का उद्घाटन किसने किया? हमारे गृह मंत्री अनिल विज और खेल मंत्री संदीप सिंह ने। इतना काफ़ी आपके लिए। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तेईसवें राष्ट्रीय पुरस्कार समारोह में नागरिक केंद्रित वितरण प्रदान करने में उत्कृष्टता की श्रेणी में गोल्ड अवार्ड के लिए किसे चुना गया? तो ये किसे चुना गया? तो फ्रेंड ये चुना गया हरियाणा को। आंसर क्या होगा? सी। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना। अगर बात आए राज्य की तो आंसर आ जाएगा हरियाणा। अगर बात आए परियोजना की तो परियोजना हो जाएगी अंत्योदय सरल परियोजना। यानी हरियाणा में किसे गोल्ड मिला है उत्कृष्टता की श्रेणी में? ये मिला है अंत्योदय सरल परियोजना को। और जो तेईसवां राष्ट्रीय पुरस्कार समारोह था ये कहाँ पे आयोजित किया गया? मुंबई में। कब से कब तक? सात से आठ फरवरी तक। और ये किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? ये किया जाता है केंद्रीय प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग के द्वारा। तो फ्रेंड हरियाणा को क्या मिला? ई गवर्नेंस के लिए नागरिक केंद्रित वितरण प्रदान करने में उत्कृष्टता श्रेणी में गोल्ड अवार्ड। और ये अवार्ड किसने लिया? मुख्यमंत्री के सुशासन सहयोगी के project director doctor Rakesh Gupta ने। देखो, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए जो हरियाणा का बजट है 2020-21 का, ये कब पेश किया गया? ये कब पेश किया गया? 28 फरवरी को। ठीक है, किसने पेश किया? ये किया हमारे वित्त मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। देखो, हमारे वित्त मंत्री इस समय कौन है? मनोहर लाल खट्टर। इसके साथ साथ ये हरियाणा के सीएम भी हैं। तो हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और वित्त मंत्री कौन है? ये भी है मनोहर लाल खट्टर। अब ये तो बात होगी इस समय हमारे वित्त मंत्री कौन है, यानी फाइनेंस मिनिस्टर, ये तो है मनोहर लाल खट्टर। एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं कि इससे पहले कौन थे, तो इससे पहले कौन थे? वो थे कैप्टन अभिमन्यु। कौन थे? कैप्टन अभिमन्यु। और जो मनोहर लाल खट्टर हैं, इनका विधानसभा चुनाव क्षेत्र है करनाल। ठीक है फ्रेंड, इतना होगा क्लियर आपको। अब जो बजट पेश किया गया है ये कितने रुपए का पेश किया गया है? ये किया गया है एक लाख बयालीस हजार तीन सौ तिरतालीस पॉइंट अठहत्तर करोड़। कितना? एक लाख बयालीस हजार तीन सौ तिरतालीस पॉइंट अठहत्तर करोड़ रुपए का। और जो मनोहर लाल खट्टर हैं, वैसे नॉर्मल क्या होता है, जो वित्त मंत्री होता है ना, ये ना एक अटैची यानी सूटकेस सा लेके आता है, लेकिन इस बार जो मनोहर लाल खट्टर हैं क्या लेके आए थे? टैब। और इसी से मनोहर लाल खट्टर ने बजट पेश किया। अब ये बात तो आपको पता लगी कि पिछली बार तो कितने रुपए का बजट पेश किया गया था और इस बार कितने का किया गया। तो पिछले बजट को देखते हुए 7.70% की वृद्धि की गई है इस बार के बजट में। और इसी के साथ जो हरियाणा सरकार है उसका कर्जा भी बढ़ चुका है। अब कर्जा बढ़ के कितना हो गया है? 1,98,700 करोड़। अब जो बजट पेश किया गया है कुल राशि का, इसमें सरकार क्या करेगी? जो 40% है ये तो खर्च करेगी वेतन और पेंशन पर, और इसमें से 15% करेगी शिक्षा पर। किस पे? शिक्षा पर। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि शिक्षा पर कितने प्रतिशत खर्च किया जाएगा, तो ये कितने प्रतिशत किया जाएगा? 15%। अब मैंने आपको ये तो बता दिया कि कुल बजट का 15% शिक्षा पर खर्च किया जाएगा। अब शिक्षा पर कितना खर्च किया जाएगा? ये किया जाएगा उन्नीस हज़ार छः सौ उनतालीस पॉइंट अठारह करोड़। देखो इस वर्ष 2020-21 में तो किया गया उन्नीस हज़ार छः सौ उनतालीस पॉइंट अठारह करोड़, जबकि पिछले साल किया गया था पंद्रह हज़ार दो सौ इकहत्तर पॉइंट दस करोड़, जो कि इस बार अट्ठाईस पॉइंट साठ प्रतिशत वृद्धि करके कर दिया गया उन्नीस हज़ार छः सौ उनतालीस पॉइंट अठारह करोड़। अब देखो जो उच्च शिक्षा है उस अकेली पर दो हज़ार नौ सौ छत्तीस पॉइंट बीस करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में इकतालीस पॉइंट उनतालीस प्रतिशत अधिक है।
ठीक है फ्रेंड, और फ्रेंड इसकी pdf File का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना। और इसके अलावा जो महाविद्यालय हैं उनमें छात्राओं की सुरक्षा के लिए 24 घंटे निगरानी के लिए क्या लगाए जाएंगे? 2000 सीसीटीवी कैमरे। और हर बार की तरह जो एसवाईएल है, सतलुज यमुना लिंक, इस पे खर्च किए जाएंगे 100 करोड़ रुपए। और सूक्ष्म सिंचाई के लिए 1200 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और इसके अलावा हरियाणा में 18 नए राजकीय महाविद्यालय खुलेंगे। जो 8वीं क्लास है, पहले ये बोर्ड की नहीं थी, अब ये दोबारा से बोर्ड की हो चुकी है। और जो मिड डे मील है इसमें क्या होगा, एक दिन तो लड्डू मिलेगा और इसके अलावा प्रतिदिन दूध भी मिलेगा मिड डे मील में। अब आप में से कई सोच रहे होंगे कि मिड डे मील क्या होती है। इसका मतलब होता है दोपहर का भोजन। अगर आसान भाषा में बात करें, जो स्कूलों में दोपहर को खाना मिलता है उसे हम कहते हैं मिड डे मील। यानी अब सरकारी स्कूलों में दोपहर को क्या मिलेगा, एक तो बेसन का लड्डू मिलेगा, पिन्नी मिलेगी और प्रतिदिन दूध मिला करेगा अब। ठीक है फ्रेंड। और हॉस्टल में एससी के छात्रों के लिए 20% सीटें आरक्षित की जाएंगी। और बात करें कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में, जिनके परिवार में 1,80,000 से कम की आय है उनकी बेटियों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। और इसके साथ साथ 24 नई आईटीआई खोली जाएंगी। पहले क्या होता था, किसानों को 7.5 रुपये प्रति यूनिट के हिसाब से बिल भरना पड़ता था, अब इसको घटा के कर दिया गया है 4.75 रुपये प्रति यूनिट। इसके अलावा जो सब्जी मंडियां हैं इसमें महिला किसान के लिए 10% स्थान आरक्षित किया गया है। और जो पंचकुला का विकास है ये किया जाएगा एनसीआर की तर्ज पर। और जो सोनीपत में कोच फैक्ट्री है इस पर खर्च किया जाएगा 122 करोड़ रुपए, ये बजट में पेश किया गया। बात करें लोक निर्माण की, यानी भवन और सड़कों के निर्माण में कितने रुपए खर्च किए जाएंगे, 3,541.32 करोड़ रुपए, जबकि पिछले वर्ष किए गए थे 3,251.95 करोड़ रुपए, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष है 8.9% अधिक। जो कॉलेज के विद्यार्थी हैं और नर्सिंग की छात्राएं हैं उनके फ्री में पासपोर्ट बनाए जाएंगे। अब बात करते हैं कृषि से रिलेटेड बजट की। तो कृषि के लिए बजट पेश किया गया है 3,364.90 करोड़ रुपए, जिसमें से पशुपालन के लिए 1157.41 करोड़, बागवानी के लिए 492.82 करोड़, मत्स्य पालन के लिए 122.42 करोड़ रुपए। और जो बच्चे पाँचवीं कक्षा में 80% या इससे अधिक अंक लाएंगे उनके लिए छठी, सातवीं और आठवीं इन कक्षाओं के लिए 1500 से लेकर 6000 रुपये तक की वार्षिक छात्रवृत्ति दी जाएगी। और इसके साथ साथ जो 3 से 5 साल तक के बच्चे हैं उनके लिए 4000 प्ले वे स्कूल खोले जाएंगे। तो फ्रेंड ये आ गया आपको समझ में। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ जिसके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो आपके लिए सबसे पहला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने 2020-21 में कितना बजट पेश किया? तो ये कितना किया है?
तो फ्रेंड ये किया है एक लाख बयालीस हज़ार तीन सौ तिरतालीस पॉइंट अठहत्तर करोड़ रुपए।
तो आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा बजट 2020 इक्कीस किसके द्वारा पेश किया गया? तो ये किसके द्वारा पेश किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया मनोहर लाल खट्टर के द्वारा। आंसर क्या हो गया? बी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा बजट 2020-21 में शिक्षा पर कितने प्रतिशत खर्च किया जाएगा? तो ये कितने प्रतिशत किया जाएगा बताइए। तो फ्रेंड ये किया जाएगा 15%। आंसर क्या होगा? बी। अगला क्वेश्चन है, 2019-20 के बजट की तुलना में इस बार कितने प्रतिशत अधिक बढ़ोतरी हुई? तो बताइए कितने प्रतिशत हुई? ये हुई है 7.70। आंसर क्या होगा? बी। अगला क्वेश्चन है, पंचकुला का विकास किसकी तर्ज पर किया जाएगा? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा बी, एनसीआर। आंसर क्या होगा? बी। अब देखो एनडब्ल्यूआर इसका मतलब क्या होता है? नॉर्थ वेस्टर्न रीजन। और एनसीआर का मतलब नेशनल कैपिटल रीजन। और एनसीसी का मतलब नेशनल कैडेट कॉर्प्स। और एनआरसी का मतलब नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स। हाल ही में किस हरियाणवी ने यूरोप की सबसे ऊंची चोटी एल्ब्रुस पर तिरंगा फहराया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा रोहतास खिलेरी। आंसर क्या होगा? सी। तो फ्रेंड अब जान लेते हैं रोहतास खिलेरी के बारे में। ये कहाँ से हैं? हिसार में एक गांव का नाम है क्या? मलापुर, ये वहां से हैं। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा? रोहतास खिलेरी कहाँ से है? गांव का नाम नहीं पूछता, सीधा दे देगा डिस्ट्रिक्ट। तो आंसर क्या आ जाएगा? हिसार। ठीक है, आपको ये बात ध्यान में रखनी है। और जो रोहतास खिलेरी है, इन्होंने जो सात चोटियां ना महाद्वीपों की सबसे ऊंची, उन पर चढ़ने का मिशन शुरू किया है, यानी इनका है सेवन समिट मिशन। ठीक है, जिनमें से ये एक तो माउंट एवरेस्ट होगी, इन पे चढ़ चुके हैं, और एक होगी अफ्रीका की माउंट किलिमंजारो, एक होगी यूरोप की कौन सी सबसे ऊंची चोटी एल्ब्रूस, जिस पे अभी भी चढ़े हैं। जो एल्ब्रूस है ना, इसमें ना ये गर्मी में भी और सर्दी में भी चढ़ चुके हैं, यानी ये गर्मी सर्दी दोनों बार चढ़ चुके हैं यूरोप की सबसे ऊंची चोटी एल्ब्रूस। ऐसा करने वाले ये पहले भारतीय हैं। इंपॉर्टेंट क्या है, ये कौन सी चोटी पे चढ़े? यूरोप की कौन सी? एल्ब्रूस पे। और ये कहाँ से हैं? हिसार से। ठीक है, और ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे दी है, देखिए। ठीक है फ्रेंड, इससे क्या होगा, आपको याद करने में आसानी होगी। तो फ्रेंड हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में किस हड़प्पा सभ्यता के सबसे पुराने स्थल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तर्ज पर विकसित किया जाएगा? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा राखी गढ़ी। आंसर क्या हो गया? बी। और ये राखी गढ़ी कहाँ पे है? हिसार में।
ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। देखो हुआ क्या था, उन्नीस में जो राखी गढ़ी साइट है ना, इस पर पीएचडी की थी किसने? सूरज भान ने। ठीक है, और उन्नीस सौ अट्ठानवे में यहाँ पर पहली बार खुदाई की गई थी और जो अवशेष मिले थे उनसे पता चलता है जो राखी गढ़ी की सभ्यता है ना, ये हड़प्पा की सभ्यता से भी पुरानी सभ्यता है। और इसकी सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे दी है, आप इसे देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्न में से किसे भारतीय पैरा ओलंपिक समिति का अध्यक्ष बनाया गया? तो बताइए ये किसे बनाया गया? तो फ्रेंड ये बनाया गया है दीपा मलिक को। आंसर क्या होगा? सी। देखो जो अध्यक्ष है वो बनाया गया दीपा मलिक को। ये कौन है? ये है पैरा एथलीट्स। कौन सा गेम खेलती हैं? गोला फेंक। और इन्होंने जो 2016 के पैरा ओलंपिक गेम हुए थे उसमें सिल्वर मेडल जीता था। किसमें? गोला फेंक यानी शॉट पुट में। ठीक है फ्रेंड, इस समय ये क्या बन गई है? भारतीय पैरा ओलंपिक समिति की अध्यक्ष। अब ये भी पता होना चाहिए कहाँ से हैं। ये है रोहतक से। और रोहतक में कहाँ से? एक गांव है भैंसवाल, वहां से हैं। और इंपॉर्टेंट क्या है दीपा मलिक से? हाँ, इनको ना 2008 में क्या मिला था? हरियाणा कर्मभूमि अवार्ड। और 2012 में मिला था अर्जुन अवार्ड। और 2017 में मिला था पद्म श्री अवार्ड। और 2019 में मिला कौन सा अवार्ड? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। और ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे दी है। और हाँ फ्रेंड, जो 2019 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है ये दो लोगों को मिला था। एक तो मिला दीपा मलिक को, ये तो मैंने बता दिया, और एक है बजरंग पुनिया, इन दोनों को मिला था। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। अब हमें पता लग गया जो भारतीय पैरालंपिक समिति की अध्यक्ष है वो बन गई दीपा मलिक, परंतु इसके साथ साथ हमें इसके उपाध्यक्ष का भी पता होना चाहिए। इसके उपाध्यक्ष बने हैं शशि रंजन और कविंदर चौधरी। ठीक है, जबकि इसके कोषाध्यक्ष कौन है? एम महादेवा। देखो हुआ क्या था, जो भारतीय पैरालंपिक समिति है इसके अध्यक्ष होते थे राविंदर जीत, इनको हटा दिया। उसके बाद इसके कार्यवाहक अध्यक्ष बना दिए गुरशरण सिंह। ठीक है, अब इनको भी हटाकर पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष बन गए हैं दीपा मलिक। कौन? दीपा मलिक। और उपाध्यक्ष मैंने बता दिया है, और कोषाध्यक्ष कौन बने हैं? एम महादेवा। तो फ्रेंड इतना आ गया आपको समझ में। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें? इसमें इंपॉर्टेंट है नंबर एक तो दीपा मलिक कहाँ से हैं और पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया? दीपा मलिक को। और इसके अलावा ये जो पुरस्कार है ना, ये ये इंपॉर्टेंट है, हरियाणा के एग्जाम में आ सकता है यहाँ से क्वेश्चन। अब देखते हैं अगला question, master national hockey games किसने जीता? तो फ्रेंड बताइए मास्टर नेशनल हॉकी गेम किसने जीता?
तो ये जीता हरियाणा ने। आंसर क्या हो गया? बी। किसको हराया? ये हराया राजस्थान को। कितने से? पाँच जीरो से। और जो मास्टर नेशनल हॉकी गेम है ये कहाँ पे हुए? गुजरात के बड़ोदरा में। ठीक है, और अगर आप इसी तरह पूरी डिटेल में पूरे साल के करंट अफेयर्स आते हैं तो उसकी pdf File का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के कितने जिलों के लिए वाटर शेड परियोजना को मंजूरी मिली है? तो ये कितने जिलों को मिली है? ये मिली है छह जिलों को। आंसर क्या हो गया? सी। वो कौन कौन से हैं ये पता होना चाहिए। हिसार हो गया, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, अंबाला और यमुनानगर। इस पे ना कुल इकहत्तर पॉइंट तेरह करोड़ रुपए खर्च होंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, कितने जिलों में इस परियोजना को मंजूरी मिली है? कितने? छह। वैसे तो मैंने इसकी डिटेल दे दी है यहाँ पे। जैसे महेंद्रगढ़ में बनेंगे बीस सूक्ष्म वाटरशेड, यमुनानगर में बनेंगे चौदह, हिसार में आठ, रेवाड़ी में चौदह, भिवानी में चौदह, अंबाला में छः। कुल मिलाकर छिहत्तर सूक्ष्म वाटरशेड बनेंगे इन छः जिलों में। ठीक है, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सूक्ष्म शेड क्या होते हैं। इसमें क्या होगा, जैसे वर्षा का पानी हो गया, ठीक है, इसको एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। इससे क्या होगा, नंबर एक तो पानी की बचत होगी, पानी वेस्ट नहीं होगा। तो इस पानी का उपयोग सिंचाई में किसी भी चीज़ में कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी प्रतियोगिता एवं घुड़सवार पुलिस ड्यूटी मीट 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया बताइए। तो फ्रेंड ये किया गया भोंडसी में। आंसर क्या हो गया? ए। और ये भोंडसी कहाँ पे है? ये है गुरुग्राम में। और इस समय भोंडसी का नया नाम क्या है? ये है भुवनेश्वरी। क्या नाम है? भुवनेश्वरी। और जो प्रतियोगिता है इसका आयोजन पाँच फरवरी को हुआ है और ये चलेगी चौदह फरवरी तक। कब तक? चौदह फरवरी तक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार की नई खेल नीति के अनुसार माउंट एवरेस्ट सहित विश्व की दस सबसे ऊंची पर्वत चोटियों की चढ़ाई करने वाले पर्वतारोहियों को कितनी राशि दी जाएगी? तो बताइए ये कितनी राशि दी जाएगी? तो फ्रेंड ये दी जाएगी पाँच लाख रुपए। आंसर क्या हो गया? ए। देखो इसमें पाँच लाख की तो राशि दी जाएगी और इसके अलावा ग्रेड सी का प्रमाण पत्र दिया जाएगा। इससे क्या होगा, उनको खेल कोटे से गवर्नमेंट जॉब पाने में आसानी होगी।
हरियाणा में कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला कौन सा राज्य बना है? तो बताइए हरियाणा कौन सा राज्य बना है कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा ए, यानी पहला। देखो जो कोरोना वायरस है इसका नाम क्या है? C O V I D
उन्नीस। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कोरोना वायरस का नाम क्या है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, कोविड उन्नीस, जैसे रामनाथ कोविंद है ना, कोविंद। और एक क्वेश्चन और बनता है इससे कि इसे किस अधिनियम के तहत महामारी घोषित किया गया, तो ये किया गया उन्नीस सौ सत्तानवे की धारा दो, तीन और चार के तहत। और बात करें कोरोना वायरस के हेल्पलाइन नंबर की, जिले की बात करें तो जिले का नंबर है एक सौ आठ। अगर बात करें राज्य स्तर पर तो हेल्पलाइन नंबर है पिचासी पाँच सौ अट्ठासी तिरानवे नौ सौ ग्यारह। और ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे दी है, आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, और इसकी pdf File का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे डाउनलोड कर लेना। तो फ्रेंड हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हरियाणा में राज्यसभा के चुनाव के लिए प्रत्याशी कौन बना है? तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर आ जाएगा फ्रेंड ये सभी। आंसर क्या होगा? डी। देखो हरियाणा में ना दो तो होंगे सामान्य राज्यसभा चुनाव और एक होगा उपचुनाव। जो उपचुनाव है ये किसके लिए होगा? जो वीरेंद्र सिंह थे ना, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, इसलिए यहाँ पे तो होगा उपचुनाव और इन दो सीटों के लिए होंगे सामान्य चुनाव। और ये दो सीटें किसकी हैं? एक सीट तो है कुमारी सैलजा की और दूसरी सीट है रामकुमार कश्यप की। ठीक है, इनका कार्यकाल नौ अप्रैल को पूरा हो रहा है, इसलिए इनके तो होंगे सामान्य चुनाव। और जो वीरेंद्र सिंह की सीट है, क्योंकि इन्होंने इस्तीफा दिया है, तो यहाँ पर दोबारा क्या होते हैं? उपचुनाव। ठीक है फ्रेंड, टोटल होंगे तीन सीटों पे, तो उनके लिए तीन उम्मीदवार कौन से हैं? दीपेंद्र सिंह हुड्डा, दुष्यंत कुमार गौतम और तीसरा है रामचंद्र जांगड़ा। ये नया नहीं आएगा, क्या? रामचंद्र जांगड़ा। तो आंसर क्या हो गया? डी। तीन सीटों के तो नाम ये हो गए और बच गई दो सीटें, क्योंकि हरियाणा में कुल पांच सीटें हैं राज्यसभा की। तो उन दो सीटों पे इस समय कौन है? एक सीट पे तो है सुभाष चंद्रा जो कि है निर्दलीय, और एक सीट पे है देवेंद्र पॉल वत्स जो कि है बीजेपी की। तो फ्रेंड आ गया आपको समझ में। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहाँ रखने के लिए टाइटेनियम धातु पर उत्कीर्ण पवित्र गीता की एक विशेष कृति प्रदान की है? तो फ्रेंड इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा कुरुक्षेत्र। आंसर क्या हो गया? ए। अब इसे समझो थोड़ा। जो रामनाथ कोविंद है ना, इन्होंने दिल्ली में हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा और स्वामी ज्ञान आनंद महाराज को क्या दी? टाइटेनियम धातु पर लिखी हुई गीता, और इसको गीता स्थली कुरुक्षेत्र में रखने के लिए कहा। तो हमारा क्वेश्चन क्या बन गया? ये कहाँ पर रखी जाएगी? क्या टाइटेनियम धातु पर लिखी हुई गीता ये रखी जाएगी कुरुक्षेत्र में। आपको कुरुक्षेत्र याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पच्चीस से सत्ताईस मार्च तक किसान महोत्सव हरियाणा में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये कहाँ पे किया जाएगा?
तो फ्रेंड ये किया जाएगा रोहतक में। आंसर क्या हो गया? सी। अब देखो बात आई है किसान महोत्सव की, यानी कृषि से संबंधित क्वेश्चन आया है तो हमें पता होना चाहिए कि हरियाणा के कृषि या किसान मंत्री कौन है। ये है जेपी दलाल। कौन? जेपी दलाल यानी जयप्रकाश दलाल। अब मैंने बात बताई है हरियाणा की, हरियाणा के कृषि मंत्री हैं जेपी दलाल। अगर बात करें भारत के तो ये है नरेंद्र सिंह तोमर। कौन? नरेंद्र सिंह तोमर, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है। और हरियाणा के मुख्यमंत्री पता ही है कौन है? मनोहर लाल खट्टर। अगला क्वेश्चन है, महिला दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड से सम्मानित किसे किया? तो ये किसे किया? तो ये किया सुजाता को। आंसर क्या होगा? डी। अब देखो यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं। ये अवार्ड कब दिया गया? ये दिया गया 8 मार्च को। इस दिन क्या था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। क्या था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। और जो सुजाता है ये कहाँ से हैं? यह गुरुग्राम में साउथ सिटी वन से। कहाँ से? गुरुग्राम में साउथ सिटी वन से। आप बस ये याद रख लीजिएगा कहाँ से हैं, गुरुग्राम से। और ये क्या काम करती हैं? लद्दाख में सरकारी स्कूलों में शिक्षा और जीवन सुधारने का काम। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है ये हरियाणा में राज्य स्तर पर कहाँ पे मनाया गया? ये भी मनाया गया गुरुग्राम में। कहाँ पे? गुरुग्राम में। ये भी क्वेश्चन बन जाता है। और इसका उद्घाटन किसने किया? मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि हमारे चीफ मिनिस्टर। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट वर्ल्ड कप में फाइनल खेलने वाली सबसे युवा खिलाड़ी कौन बनी है? तो बताइए ये कौन बनी है? तो फ्रेंड ये बन गई है शेफाली वर्मा। आंसर क्या हो गया? ए। इस समय तो बन गई है शेफाली वर्मा सबसे युवा खिलाड़ी। तो इससे पहले कौन थी? ये भी एग्जाम में आ सकता है। तो इससे पहले थी वेस्ट इंडीज़ की महिला खिलाड़ी जिसका नाम था सकाना क्विंटाइन। क्या? क्विंटाइन, जिन्होंने 2013 में वर्ल्ड कप में फाइनल खेला था। उस समय थी ये 17 साल और 45 दिन की। अगर बात करें जो शेफाली वर्मा है ये कितने साल की थी? तो फ्रेंड ये थी 16 साल और 40 दिन की। अब बात कर लेते हैं शेफाली वर्मा की। तो शेफाली वर्मा का जन्म हुआ 28 जनवरी 2004 को और इन्होंने पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला 24 सितंबर 2019 को। किसके खिलाफ? साउथ अफ्रीका के खिलाफ। ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये क्या है? राइट हैंड वेस्ट वुमेन, ठीक है, यानी ये बैटिंग करती है। होगा क्लियर आपको इतना? और इसके अलावा जो शेफाली वर्मा है इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है? ये सबसे कम उम्र की मैन ऑफ द मैच प्राप्त करने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। और इसके अलावा वुमेन क्रिकेट के टी ट्वेंटी मैचों की रैंकिंग में ये कौन से नंबर पे हैं? पहले नंबर पे। और इसके अलावा शेफाली वर्मा से क्वेश्चन ये आ सकता है कि कहाँ से हैं? तो ये है हरियाणा के रोहतक से। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, तीन दिवसीय अस्तल बोर मठ मेला कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया रोहतक में। आंसर क्या हो गया? सी। तो ये हर साल कहाँ पे किया जाता है? अस्तल भोर में। अस्तल भोर पड़ता है रोहतक में। और ये मेला किसकी स्मृति में मनाया जाता है? शिरोमणि बाबा मस्तनाथ की स्मृति में। इस बार ये दो से लेकर चार मार्च तक चला। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर इंदिरा गांधी महिला शक्ति अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? तो ये किसे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया अलका गर्ग को। आंसर क्या हो गया? ए। और इसके अलावा जो कमलेश डांडा है, ये हमारी महिला एवं बाल विकास मंत्री शेफाली वर्मा अभी मैंने बताया है, ये कहाँ से हैं? रोहतक से। और ये है क्रिकेटर। और बात करें अलका गर्ग की, ये कहाँ से हैं? छछरौली गांव से, जो कि पड़ता है यमुनानगर में। और इनको राज्य स्तरीय इंदिरा गांधी पुरस्कार के लिए एक पॉइंट पाँच यानी डेढ़ लाख रुपए की राशि मिली है। और इसके साथ साथ मैंने अभी बताया भी था, जो ये कार्यक्रम है ये कहाँ पे आयोजित किया गया? गुरुग्राम में। कब? आठ मार्च को। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में राज्य स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया गुरुग्राम में। आंसर क्या होगा? बी। और इसका उद्घाटन किया हमारे चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम था ईच फॉर इक्वल। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा कला परिषद का मुख्यालय चंडीगढ़ से कहाँ शिफ्ट किया गया? तो कहाँ पे किया गया है? ये किया गया फ्रेंड कुरुक्षेत्र में। आंसर क्या होगा? बी। यानी हरियाणा कला परिषद का मुख्यालय पहले चंडीगढ़ में होता था, लेकिन अब एक मार्च को ये शिफ्ट करके कहाँ पे कर दिया? कुरुक्षेत्र में। और इसका उद्घाटन किया मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि है हमारे सीएम। इसके साथ साथ एक है मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर, इसका नाम भी बदलकर क्या रख दिया गया है? कलाकृति भवन। क्या? कलाकृति भवन। अगला क्वेश्चन है, सैंतीसवीं राज्य स्तरीय पशुधन प्रदर्शनी कहाँ आयोजित की गई? तो ये कहाँ पे की गई फ्रेंड? ये की गई है करनाल में। आंसर क्या हो गया? ए। अब देखो जो ये प्रदर्शनी है ये कहाँ पे की गई? ये की गई है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में, जो कि पड़ता है करनाल में। और इसको कहते हैं एन डी आर आई, जिसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। अब इसे समझो, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। देखो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तेईस में, कहाँ पे? बेंगलोर में। लेकिन उन्नीस सौ पचपन में क्या हुआ, इसको स्थानांतरित कर दिया कहाँ पे? करनाल में। इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि करनाल में इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पचपन में। ठीक है फ्रेंड, और इसको यूनिवर्सिटी बना दिया उन्नीस सौ नवासी में। हरियाणा में कोरोना वायरस के कारण जिलों को लॉकडाउन करना कब शुरू किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा तेईस मार्च। देखो 22 मार्च को था जनता कर्फ्यू, और जनता कर्फ्यू खत्म होते ही क्या लगा दिया? लॉकडाउन हरियाणा में। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे पहले कितने जिलों को लॉकडाउन किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा सी। आंसर क्या हो गया? सात जिले। ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे पहले किन सात जिलों को लॉकडाउन किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा ए और बी दोनों। आंसर क्या होगा? डी। यानी जो सात जिले सबसे पहले लॉकडाउन किए गए थे हरियाणा में वो कौन कौन से हैं? नंबर एक तो गुरुग्राम, एक फरीदाबाद, सोनीपत, पानीपत, झज्जर, रोहतक और पंचकुला। ये सात जिले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा के 22 के 22 जिलों को लॉकडाउन कब किया गया? तो फ्रेंड बताइए ये कब किया गया? तो ये किया गया 24 मार्च को। देखो 23 मार्च को रात को घोषणा की गई थी कि 24 मार्च शुरू होते ही सभी जिले लॉकडाउन हो जाएंगे, तो इसलिए इसका आंसर क्या आ गया? 24 मार्च। देखो सात जिलों को तो किया गया 23 मार्च को और पूरे 22 के 22 जिलों को किया गया 24 मार्च को। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पहला कोरोना का मरीज किस जिले में मिला? तो ये कौन से जिले में मिला? ये मिला गुरुग्राम में। आंसर क्या हो गया? सी। और ये थी एक उनतीस साल की महिला। अगला क्वेश्चन है, कोरोना पीड़ितों के इलाज के लिए सरकार ने किस फंड की स्थापना की है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा कोरोना रिलीफ फंड। आंसर क्या हो गया? बी। यानी इसमें जितना भी फंड आएगा, यानी पैसे आएंगे, उनसे क्या होगा? कोरोना के मरीजों का इलाज किया जाएगा। इसके अंदर हमारे मुख्यमंत्री ने पाँच लाख रुपए की राशि डाली है और जितने भी विधायक हैं वो अपना एक महीने का वेतन देंगे। अगर आप भी इस कोरोना रिलीफ फंड में कुछ पैसे देना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, ये खाता नंबर है और ये है आईएफएससी कोड। आप चाहें तो इसमें राशि जमा करवा सकते हैं। और ये खाता एसबीआई बैंक का है जो कि पड़ता है पंचकुला के सेक्टर दस में। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर कौन सी धारा के तहत कार्रवाई की जाएगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा ए, एक सौ अट्ठासी धारा के तहत। इसमें क्या होगा, जो लॉकडाउन का उल्लंघन करेगा उसे छः महीने की सज़ा या एक हज़ार रुपये का जुर्माना या फिर ये दोनों दिए जा सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो लॉकडाउन है उसके अंदर ये चीज़ें खुली रहेंगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
ठीक है, वैसे मैं नॉर्मल भाषा में बताऊं, मेडिकल खुले रहेंगे, जो परचून की दुकानें होती हैं किराना वाली यानी जनरल स्टोर, ये खुली रहेंगी, दूध की डायरी खुली रहेंगी। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर कितने महीने की सजा का प्रावधान है? तो बताइए इसका आंसर क्या होएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा छः महीने। आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने कोरोना को किस अधिनियम के तहत महामारी घोषित किया? तो आंसर क्या आएगा इसका? इसका आंसर आ जाएगा अठारह सौ सतानवे। आंसर क्या होगा? बी। अठारह सौ सतानवे की धारा दो, तीन और चार के तहत कोरोना वायरस को क्या घोषित किया? महामारी। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, ये तीन नंबर, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। देखो सेंटर के लिए नंबर है ये वाला, अगर आप हरियाणा राज्य से हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, फिर इस पे। देखो ये तो है ज़िले के अनुसार, जैसे आप जींद में हैं तो जींद की जींद में इस पे कॉल कर सकते हैं, और ये है राज्य स्तर पर, ये है जिला स्तर पर। वैसे आप किसी भी नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और कोरोना वायरस का नाम क्या है? कोविड नाइन्टीन। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कोरोना वायरस हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो बताइए ये क्या है? तो फ्रेंड ये है डी। आंसर क्या हो गया? ए और बी दोनों। देखो राज्य स्तर पर तो यही नंबर है पिचासी पाँच सौ अठासी तिरानवे नौ सौ ग्यारह, जिला स्तर पर एक सौ आठ पर भी कॉल कर सकते हैं। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में बेस्ट विलेज के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो ये किसे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया बाला देवी को। आंसर क्या हो गया? ए। देखो जो बाला देवी है ये कौन है? कैथल में एक गांव है मुंदड़ी, क्या मुंदड़ी, वहां की है सरपंच, इनको सम्मानित किया गया है बेस्ट विलेज के अवार्ड से। अब ये तो बात होगी व्यक्ति की, अगर बात आती गांव की तो आंसर आ जाता मुंदड़ी गांव, और ये पड़ता है कैथल में। क्यों सम्मानित किया गया? क्योंकि यहाँ का लिंग अनुपात कितना हो गया है? सत्रह सौ इक्यासी, यानी एक हज़ार लड़कों पे कितनी लड़कियां इस गांव में? सत्रह सौ इक्यासी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश में रेड क्रॉस सोसाइटी की वाइस चेयरपर्सन किसे बनाया गया? तो फ्रेंड ये किसे बनाया गया? ये बनाया गया है सुषमा गुप्ता को। आंसर क्या हो गया? सी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र में जैविक खेती या प्राकृतिक खेती प्रशिक्षण का उद्घाटन किसने किया? तो फ्रेंड ये किसने किया? ये किया उपरोक्त सभी। आंसर क्या होगा? डी, जेपी दलाल ने, जो कि हमारे कृषि मंत्री, मनोहर लाल खट्टर ये हमारे मुख्यमंत्री यानी हरियाणा के मुख्यमंत्री, और जो आचार्य देवव्रत हैं ये हैं गुजरात के राज्यपाल। ठीक है, इन तीनों ने मिलकर किया उद्घाटन। और जो प्राकृतिक खेती प्रशिक्षण है ये कहाँ पे है? गुरुकुल क्षेत्र में। और इस पे लागत कितनी आई है? दो करोड़ ग्यारह लाख रुपए।
हरियाणा की कौन सी खिलाड़ी ने world game athlete of the year 2019 का खिताब जीता? तो बताइए ये किसने जीता? तो फ्रेंड ये जीता है रानी रामपाल ने। आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब रानी रामपाल के बारे में समझो। जो रानी रामपाल हैं ये क्या है? हॉकी की खिलाड़ी। जो भारतीय महिला हॉकी टीम है ना, इसकी ये कप्तान है, ठीक है। और रानी रामपाल का संबंध है हरियाणा में एक जगह है शाहबाद, वहाँ से, और शाहबाद पड़ता है कुरुक्षेत्र में। और इसके साथ साथ जो रानी रामपाल हैं इनको 2020 का पद्मश्री पुरस्कार भी मिला है। कौन सा? पद्मश्री। देखो जो पद्मश्री है 2020 में कुल 118 व्यक्तियों को मिला है। पद्मश्री तो मिला 118 व्यक्तियों को, और एक होता पद्म विभूषण, ये मिला 7 को, और एक होता पद्म भूषण, ये मिला 16 को। एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि 2020 में कितने पद्म पुरस्कार मिले। क्या बोला मैंने? पद्म। तो पद्म के लिए हम क्या करेंगे, इन तीनों को जोड़ देंगे। कितने हो गए? 141। तो पद्म पुरस्कार कितने मिले हैं 2020 में? 141। अगर पूछे पद्मश्री तो 118, पद्म विभूषण 7 और पद्म भूषण 16। तो आगे आपको समझ में। और फ्रेंड जो मैं बोल रहा हूँ इसकी सारी डिटेल मैंने यहाँ पर दे रखी है, ठीक है, और इसकी pdf File आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। जो रानी रामपाल हैं ये world game athlete of the year का पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला हॉकी खिलाड़ी बन गई हैं। यानी इससे पहले हरियाणा या भारत में नहीं, पूरे विश्व में किसी भी हॉकी टीम की खिलाड़ी ने world game athlete of the year का पुरस्कार नहीं जीता। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब पद्म पुरस्कार की बात हो रही है तो एक है पद्म विभूषण, हमारी पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, जिनका संबंध था अंबाला जिले से, उनको मरणोपरांत मिला है पद्म विभूषण। कौन सा पुरस्कार? पद्म विभूषण। ये भी आपको याद रखना है। कब मिला है? मरणोपरांत, यानी मरने के बाद। तो फ्रेंड आगे आपको समझ में। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दो यार। तो अगला क्वेश्चन है, चौंतीसवें सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये किसके द्वारा किया गया? ये किया गया फ्रेंड रामनाथ कोविंद के द्वारा। आंसर क्या हो गया? सी। ये हमारे राष्ट्रपति हो गए। मनोहर लाल खट्टर हमारे मुख्यमंत्री, जयराम ठाकुर हिमाचल के मुख्यमंत्री और सत्यदेव नारायण हमारे राज्यपाल यानी हरियाणा के राज्यपाल। जयराम ठाकुर क्यों लिखा मैंने यहाँ पे? क्योंकि जो 2020 का सूरजकुंड मेला है चौंतीसवें नंबर का, इसमें थीम स्टेट कौन है? हिमाचल प्रदेश और फोकस कंट्री उज्बेकिस्तान। मैं सूरजकुंड मेले की पूरी डिटेल वीडियो के एंड में दे दूंगा, क्योंकि सूरजकुंड मेले से एक क्वेश्चन हर बार आता है। और ये चौंतीसवां सूरजकुंड मेला 1 फरवरी से शुरू हो गया है और ये चलेगा 16 फरवरी तक। अगला क्वेश्चन है, 26 से 28 जनवरी तक छठे वार्षिक सब्जी एक्सपो मेले का आयोजन कहाँ किया गया? तो फ्रेंड ये कहाँ पे किया गया? ये किया गया करनाल के घरौंडा में। घरौंडा कहाँ पे है? करनाल डिस्ट्रिक्ट में। और इसके मुख्य अतिथि यानी उद्घाटन किसने किया? हमारे कृषि मंत्री जेपी दलाल ने। और जो छठा वार्षिक सब्जी मेला था ये घरौंडा के करनाल में किया गया, ये तो आपको पता लग गया। लेकिन इसके अलावा एक चीज़ और याद रखनी है, ये घरौंडा में किस जगह पे किया गया? ये किया गया सब्जी उत्कृष्टता केंद्र में। कहाँ पे? सब्जी उत्कृष्टता केंद्र में। इससे क्वेश्चन और बन गया आपका, सब्जी उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पे है हरियाणा में? घरौंडा के अंदर, यानी करनाल में। लॉकडाउन में हरियाणा से पहली श्रमिक स्पेशल ट्रेन कहाँ से कहाँ तक गई? तो ये कहाँ से कहाँ तक गई? रोहतक से पटना। कहाँ से? रोहतक से पटना। हरियाणा से पहली श्रमिक ट्रेन में कितनी बोगियां थी, यानी कितने डिब्बे थे? तो कितने थे? 24, और इसमें करीब 1200 श्रमिक गए हैं। हरियाणा सरकार को फसल बेचने के लिए किसान किस पोर्टल पर पंजीकरण करवाते हैं? तो ये किस पोर्टल पर करवाते हैं? मेरी फसल मेरा ब्यौरा। अगला क्वेश्चन है, फसल खरीद में शामिल सभी किसानों, आड़तियों, मजदूरों व कर्मचारियों के लिए हरियाणा सरकार ने कितने रुपए जीवन बीमा कवर करने की घोषणा की है? तो ये की है 10 लाख। यानी जो कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस है, इससे कोई किसान, आड़ती, मजदूर या कर्मचारी की मृत्यु होती है ना, तो उसके परिवार को सरकार 10 लाख रुपए देगी। मेरा आशियाना नामक 21 मंजिला आशियाना का निर्माण सिरसा में किन के लिए किया गया? तो ये किन के लिए किया गया? पक्षियों के लिए। हरियाणा ने रैपिड टेस्ट किट का ऑर्डर चाइना से कैंसिल कर किस देश को ऑर्डर दिया है? तो ये दिया है दक्षिण कोरिया यानी साउथ कोरिया को। और दक्षिण कोरिया कंपनी हरियाणा के लिए रैपिड टेस्ट किट कहाँ पर बना रही है? तो ये बना रही है गुरुग्राम में एक जगह है मानेसर, वहाँ पे, जहाँ पे मारुति उद्योग भी है। अमेरिका में कोविड नाइन्टीन के मरीजों का इलाज कर रही डॉक्टर पूजा भाटिया हरियाणा में कहाँ से हैं? तो ये कहाँ से हैं? रोहतक से। कहाँ से? रोहतक से। हरियाणा सरकार ने लॉकडाउन के चलते शराब की बोतल पर कितने रुपए कोविड नाइन्टीन सेस लगाएगी? तो ये लगाएगी 2 रुपये से लेकर 20 रुपये तक। ये अब ये डिपेंड करता है कि शराब की बोतल कौन सी है। तो कितने रुपए लगाएगी? 2 से 20 रुपये। लॉकडाउन में टीवी के माध्यम से पढ़ाने वाला हरियाणा कौन सा राज्य बना? तो ये कौन सा बना? पहला। हरियाणा सरकार ने कर्मचारियों के किस भत्ते पर जुलाई 2021 तक रोक लगा दी है? तो ये किस भत्ते पे लगाई है? ये लगाई है यात्रा व महंगाई भत्ता यानी डीए और एलटीसी। हरियाणा में स्कूल के विद्यार्थियों को कोरोना के प्रति जागरूक करने के लिए कौन ऑनलाइन प्रतियोगिता आयोजित कराएगी? तो ये कौन कराएगी? एचबीएससी यानी हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड।
हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड कोविड नाइन्टीन में ऑनलाइन प्रतियोगिता आयोजित कराने वाला कौन सा बोर्ड बना? तो ये कौन सा बोर्ड बना है? पहला। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड कोविड नाइन्टीन में ऑनलाइन प्रतियोगिता के लिए रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होंगे? तो ये होंगे दो मई से सात मई तक। और ये प्रतियोगिता छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक होगी। एक तो होगी छठी से आठवीं तक और फिर नौवीं दसवीं तक और फिर ग्यारहवीं बारहवीं तक। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड कोविड नाइन्टीन में ऑनलाइन प्रतियोगिता में कितने प्रश्न आएंगे? तो इसमें कुल सौ प्रश्न आएंगे ऑप्शन टाइप। इसमें टॉप टेन बच्चों को सर्टिफिकेट और अवार्ड दिए जाएंगे। कितने बच्चों को? जो टॉप टेन में आएंगे।
हरियाणा में कितने और नए जिले बनाए जाएंगे? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा दो जिले। आंसर क्या हो गया? बी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में किस तहसील को जिला बनाया जाएगा? तो बताइए किस तहसील को जिला बनाया जाएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा बी और सी दोनों। आंसर क्या होगा? डी। यानी जो गोहाना है और हांसी है, इन दोनों को क्या बनाया जाएगा? जिला। देखो जो गोहाना है ये पड़ता है सोनीपत में, और जो हांसी है ये पड़ता है हिसार में, और जो मानेसर है ये पड़ता है गुड़गांव में। लेकिन जो जिले बनाए जाएंगे वो हैं गोहाना और हांसी। ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में गोहाना और हांसी को जिला बनाने के बाद कुल कितने जिले हो जाएंगे? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आएगा चौबीस। आंसर क्या होगा? डी। यानी अब बाईस हैं, दो और बन जाएंगे तो हो जाएंगे टोटल चौबीस। अगला क्वेश्चन है, महेंद्रगढ़ जिले का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आएगा नारनौल। आंसर हो गया बी। अभी बात चल रही है कि महेंद्रगढ़ का नाम नारनौल रख दिया जाए, क्योंकि जो महेंद्रगढ़ के सभी काम हैं आधिकारिक वो कहाँ पे होते हैं? नारनौल में। अभी नाम चेंज नहीं हुआ है, अभी सिर्फ बात चल रही है कि महेंद्रगढ़ का नाम क्या रखा जाए, नारनौल। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में धार्मिक स्थल कब खोले गए? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आएगा सी, आठ जून को। आंसर हो गया सी। देखो हरियाणा में बाईस जिले हैं, लेकिन बाईस जिलों में से सिर्फ बीस जिलों में धार्मिक स्थल खोले गए हैं। ठीक है, बाईस के बाईस जिलों में नहीं खोले गए, क्योंकि जो गुरुग्राम है और फरीदाबाद है ये क्या है, रेड जोन में, इसलिए यहाँ पर धार्मिक स्थल नहीं खोले गए, जैसे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे यहाँ पर बंद हैं। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के दो ऐसे कौन से जिले हैं जिनमें अभी तक मॉल धार्मिक स्थल बंद हैं? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा?
तो मैंने अभी अभी बताया क्या, गुरुग्राम और फरीदाबाद। आंसर क्या हो गया? बी। देखो जो गुरुग्राम और फरीदाबाद है यहाँ पर ना धार्मिक स्थल और मॉल ये दोनों तो बंद हैं, लेकिन जो रेस्टोरेंट है ना ये खोल दिए गए हैं, लेकिन इसमें 50% ही व्यक्ति बैठ सकते हैं। जैसे कोई रेस्टोरेंट हो गया, इसमें 100 व्यक्ति बैठ सकते थे, अब इसमें सिर्फ 50 बैठा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने पर कितने रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा 500 रुपये। आंसर क्या हो गया? ए। देखो सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं लगाओगे तो 500 रुपये है, अगर सार्वजनिक स्थानों पर थूकोगे तो भी 500 रुपये जुर्माना लगेगा, और इसके अलावा अगर फिजिकल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करोगे तो भी लगेगा 500 रुपये जुर्माना, और इसके अलावा अगर क्वारंटीन का उल्लंघन करोगे तो 2000 रुपये जुर्माना लगेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में अनलॉक 1 कब से लागू किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा 1 जून से। आंसर क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा ने बिना परमिट दूसरे राज्य में जाने की अनुमति कब से दी है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा 1 जून से, यानी अब आपको किसी दूसरे राज्य में जाने के लिए परमिट की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा में कितने नए इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने को कहा है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा 1000। आंसर हो गया बी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में अब कौन सी बीमारी की जांच फ्री में होगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा हेपेटाइटिस बी और काला पीलिया, यानी ये दोनों। तो आंसर क्या हो गया? सी। पहले इन पे ना करीब 5000 रुपये खर्च होता था, अब ये बिल्कुल फ्री कर दी है। अगला क्वेश्चन है, hartrans dot G O V dot in site के माध्यम से बुकिंग की जाएगी। तो बताइए इसके माध्यम से किस चीज़ की बुकिंग की जाती है? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा बसों की, यानी हरियाणा रोडवेज बसों की। आंसर हो गया बी। और आपको बुकिंग करने के बाद कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। नंबर एक तो आपके पास मास्क होना चाहिए और आपके फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप होना चाहिए। और आपको मैं बता दूं, एक बस में 30 सवारियां ही बैठ सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, किसानों को धान के अलावा अन्य वैकल्पिक खेती करने के लिए कौन सा जागरूकता अभियान चलाया गया है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा?
तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा मेरा पानी मेरी विरासत। आंसर हो गया बी। इस अभियान का उद्देश्य क्या है? पानी का संरक्षण करना। किसका? पानी का। और जो किसान धान की खेती के अतिरिक्त दूसरी खेती करेगा उसको सात हजार रुपये प्रति एकड़ सरकार देगी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों को मई जून महीने की मिड डे मील में मीठा फ्लेवर्ड दूध पाउडर का डिब्बा कितने ग्राम का दिया जाएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा 500 ग्राम, यानी आधा किलो का। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन में हरियाणा को कितने जोन में बांटा गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा तीन। पहला रेड जोन, दूसरा ऑरेंज जोन, तीसरा ग्रीन जोन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य ने कोरोना बीमारी में कार्यरत डॉक्टरों की सैलरी डबल करने का निर्णय लिया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर आ जाएगा हरियाणा। आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, प्राइमरी बच्चों की पढ़ाई के लिए संपर्क बैठक मोबाइल ऐप किस राज्य द्वारा लॉन्च की गई? तो किस राज्य द्वारा की गई बताइए। तो फ्रेंड ये की गई है हरियाणा के द्वारा। आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन में बिजली रीडिंग में हुई गड़बड़ी को ठीक करने के लिए हरियाणा सरकार ने कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा ट्रस्ट रीडिंग प्रोजेक्ट। आंसर क्या होगा? सी। इसमें क्या होगा, अगर आपकी रीडिंग कम ज़्यादा है तो आप हरियाणा बिजली बोर्ड की साइट पे जाकर उसे ठीक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सेल्फी विद डॉटर की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा अवनी अग्रवाल। आंसर क्या होगा? ए। और जो सेल्फी विद डॉटर अभियान है इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? ये हुई थी जींद के बीबीपुर गांव से। अगला क्वेश्चन है, मिशन फतेह का संबंध किससे है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा पौधे लगाने से। आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस पार्टी के द्वारा 14 जून को वर्चुअल रैली की जाएगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आ जाएगा बीजेपी। आंसर क्या हो गया? ए। देखो जो ये रैली है ना, इसमें एक लाख से अधिक लोग जुड़ने की उम्मीद है। और जो एक लाख से अधिक लोग हैं ये कैसे जुड़ेंगे? ऑनलाइन, जैसे सोशल मीडिया के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, ठीक है। और जो ये रैली है ना सिर्फ ग्यारह जिलों के लिए होगी और ये ग्यारह जिलों के नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, सात से चौदह जून तक जनसंपर्क अभियान किस पार्टी ने शुरू किया है? तो ये किसने किया है? ये भी किया है बीजेपी ने। आंसर क्या होगा? ए। अगला क्वेश्चन है, 2020-21 में जारी एजुकेशन वर्ल्ड गवर्नमेंट रैंकिंग में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी को देश भर में कौन सा स्थान मिला है? तो ये कौन सा स्थान मिला है? ये मिला है अड़सठवां। आंसर क्या होगा? सी। देखो पूरे देश में मिला अड़सठवां, लेकिन हरियाणा में मिला पहला। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार कौन से विद्यार्थियों के लिए फ्री पासपोर्ट बनाएगी? तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा थर्ड ईयर यानी फाइनल ईयर के बच्चों के लिए। आंसर क्या होगा? सी।
जो हाल ही में राज्यसभा सांसद के रूप में चुने गए हैं तीन व्यक्ति, वो कौन है? दीपेंद्र सिंह हुड्डा, दुष्यंत कुमार गौतम और रामचंद्र जांगड़ा। क्या है ये? रामचंद्र जांगड़ा। हरियाणा के अंबाला से जो सुषमा स्वराज हैं, इनको कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? ये दिया गया है Padma Vibhushan. World game athlete of the year का पुरस्कार जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? रानी रामपाल, और ये खेलती है हॉकी। चौंतीसवें सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किसने किया था? रामनाथ कोविंद ने। और चौंतीसवां सूरजकुंड मेला कब से कब तक चला? ये चला एक फरवरी से सोलह फरवरी तक। छठे वार्षिक सब्जी प्रदर्शनी मेले का आयोजन कहाँ पे किया गया? घरौंडा में। और घरौंडा कहाँ पे है? करनाल में। जो कला व संस्कृति मामलों का विभाग था, अब किसके पास है? कंवरपाल गुर्जर के पास। पहले था ये मूलचंद शर्मा के पास। खेलो इंडिया युवा खेल 2020 में हरियाणा ने कुल कितने पदक जीते? ये जीते 200 पदक, और इसी के साथ रहा दूसरे नंबर पे। खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो 2020 में कौन सा संस्करण था? तीसरा। खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का तीसरा संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया था? गुवाहाटी में। कहाँ पे? गुवाहाटी में। मिनी सूरजकुंड मेले की तर्ज पे कौन सा महोत्सव हुआ था अभी अभी? ये हुआ था सरस्वती महोत्सव। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव कहाँ पर आयोजित किया गया? ये कहाँ पे किया गया? ये किया गया आदि बद्री में, जो कि पड़ता है यमुनानगर में। अगला क्वेश्चन है, अंबाला बस स्टैंड का नाम किस व्यक्ति के नाम पे रखा गया है? तो ये रखा गया है सुषमा स्वराज के नाम पे। और जो बत्तीसवां दीक्षांत समारोह है, ये कहाँ पे आयोजित किया गया? के यू के यूनिवर्सिटी में। कौन सी? के यू के, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी। हरियाणा में विधानसभा के लिए कुल कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो विधानसभा के लिए कुल सीटें आरक्षित हैं सत्रह, और वैसे सीटें हैं नब्बे, नब्बे में से सत्रह हैं आरक्षित। ऐसे ही लोकसभा की दस सीटें हैं हरियाणा में, जिसमें से दो सीटें आरक्षित हैं, एक सिरसा की और एक अंबाला की।
2020 में हरियाणा के किस खिलाड़ी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया रानी रामपाल को। और जो 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया गया, इसमें मनोहर लाल खट्टर ने कहाँ से ध्वज फहराया? इन्होंने फहराया जींद से। और जो इस बार हरियाणा का राज्य स्तरीय गणतंत्र दिवस है, ये कहाँ पर आयोजित किया गया? ये किया गया अंबाला में। कहाँ पे? अंबाला में। और अंबाला में किसने राष्ट्रीय ध्वज फहराया? हमारे सत्र में राज्यपाल सत्यदेव नारायण ने। हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने गणतंत्र दिवस पर कहाँ से ध्वज फहराया? ये फहराया कुरुक्षेत्र से। और जो हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं दुष्यंत चौटाला, इन्होंने गणतंत्र दिवस पर कहाँ से ध्वज फहराया? करनाल से। उसके बाद है हरियाणा में सीआईडी विभाग किसके पास है? मनोहर लाल खट्टर के पास। किसके पास? मनोहर लाल खट्टर के पास। हरियाणा हैंडबॉल टीम के नए कप्तान कौन बने हैं? वकील सिंह। और जो बेंगलुरु में संपन्न हुई है राष्ट्रीय योग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल किसने जीता? गीतांशु ने। किसने? गीतांशु ने। इनेलो पार्टी के नए प्रदेशाध्यक्ष कौन बने हैं? ये बने हैं नफे सिंह राठी। हरियाणा सरकार ने किस वर्ष को सुशासन संकल्प के रूप में मनाया? तो ये बनाया 2020 को। हरियाणा का लाल डोरा मुक्त होने वाला पहला गांव सिरसी कौन से जिले में आता है? ये आता है करनाल में। हरियाणा का पहला डिजिटल गांव गुरावड़ा किस जिले में आता है? ये आता है रेवाड़ी में। हरियाणा फिल्म प्रोत्साहन बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं सतीश कौशिक। वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर बनने वाले पूनम चौहान कौन से जिले से हैं? तो ये कहाँ से हैं? ये हैं पलवल से। हरियाणा सरकार ने 29 दिसंबर को अटल किसान मजदूर कैंटीन की शुरुआत कौन सी मंडी से की थी? ये की थी करनाल से। हरियाणा में स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर रन फॉर यूथ मैराथन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? रेवाड़ी में। रोम रैंकिंग रेसलिंग 2020 में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो फ्रेंड ये तीनों ने जीता, बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट और रवि कुमार ने। रोम रैंकिंग रेसलिंग 15 से 18 जनवरी 2020 तक कहाँ पर आयोजित की गई? इटली में। अमेरिका की फोर्ब्स पत्रिका ने 2020 में दुनिया के सबसे प्रभावशाली देशों में दुष्यंत चौटाला को कौन सा स्थान दिया? ये दिया सातवां। हरियाणा सरकार ने बुढ़ापा पेंशन को बढ़ाकर कितना कर दिया है? ये कर दिया है 2000 से 2250, यानी 250 रुपये बढ़ा दिए हैं। हाल ही में कौन सी नगर पालिका को नगर परिषद का दर्जा दिया गया? ये दिया गया झज्जर को।
अनीता कुंडू ने 1 जनवरी 2020 को विश्व के कितने महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटी पर फतेह हासिल कर चुकी हैं? तो ये कर चुकी है छह चोटियों पे, टोटल है सात, सात में से छह पे फतेह कर चुकी है। 2019 का junior free style wrestler of the year किसे मिला? ये मिला दीपक पुनिया को। 2020 के एशियाई कुश्ती प्रतियोगिता में भारत कौन से स्थान पर रहा? ये रहा तीसरे स्थान पे। हरियाणा में A I P S A T M की सेवा कहाँ शुरू हुई? तो ये हुई है डाकघरों में। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के कितने डाकघरों में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के खाता धारकों के लिए एटीएम की सेवा शुरू की गई? तो ये की गई छब्बीस सौ तिरानवे डाकघरों में। राज्यपाल सत्यदेव नारायण ने प्रोफेसर राजवीर को किस यूनिवर्सिटी का नियमित कुलपति नियुक्त किया है? तो ये कौन सी यूनिवर्सिटी का किया? एमडीयू का। हरियाणा में किस निर्दलीय विधायक ने बीजेपी से समर्थन वापस ले लिया? तो ये लिया बलराज कुंडू ने। 2020-21 का बजट किसने पेश किया? मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। और इस बार 2020-21 में कुल कितना बजट पेश किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया एक लाख बयालीस हजार तीन सौ तिरतालीस पॉइंट अठहत्तर करोड़ का। 2020 में हरियाणा सरकार का कर्जा बढ़कर कितना हो गया? ये हो गया एक लाख अठानवे हजार सात सौ करोड़। बजट का कितना प्रतिशत वेतन और पेंशन पर खर्च होगा? ये होगा चालीस प्रतिशत। और शिक्षा पे खर्च होगा पंद्रह प्रतिशत। और जो हॉस्टल है इसमें एससी के छात्रों के लिए बीस प्रतिशत सीटें आरक्षित रहेंगी। और जो किसानों को पहले सात रुपये प्रति यूनिट की दर से बिल भरना पड़ता था, अब उनको भरना पड़ेगा चार रुपये पिचहत्तर पैसे प्रति यूनिट की दर से। सुषमा स्वराज के नाम पर कहाँ के गवर्नमेंट कॉलेज का नाम रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा बल्लभगढ़। बावन केजी में वर्ल्ड कप के नंबर वन बॉक्सर कौन बन गए हैं? अमित पंघाल। हरियाणा सरकार ने उन खिलाड़ियों को 12 से बीस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की शुरुआत की है जो नीचे दी गई तीनों कंडीशनों को पूरा करते हैं। नंबर एक तो वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदक लाने वाला खिलाड़ी हो, नंबर दो उसकी उम्र तीस साल से अधिक हो, और नंबर तीन खिलाड़ी द्वारा खेल छोड़ने के बाद यानी उसने खेल से संन्यास ले लिया हो। हाल ही में भिवानी के किस गांव से हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष मिले? तो ये मिले हैं तिगड़ाना गांव से। कौन सा? तिगड़ाना। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कियाजोस्को पर फतेह हासिल करने वाले कपिल ठाकुर किस जिले से हैं? तो ये है सोनीपत से। हरियाणा सरकार ने दूसरी अटल किसान मजदूर कैंटीन की शुरुआत किस जिले से की? ये की पंचकुला से। दूसरी की पंचकुला से, पहली की थी करनाल से।
छियालीसवीं पुरुष महिला जूनियर नेशनल कबड्डी प्रतियोगिता कहाँ पे हुई? ये हुई एमडी यूनिवर्सिटी में। इसमें महिला जूनियर नेशनल कबड्डी का खिताब जीता हरियाणा ने और हराया एसएआई को। और जो पुरुष जूनियर नेशनल कबड्डी का खिताब है ये जीता एसएआई ने और हराया यूपी को। जो तेईसवां राष्ट्रीय पुरस्कार समारोह है इसमें उत्कृष्टता की श्रेणी में गोल्ड अवार्ड मिला है हरियाणा को। किसके लिए? अंत्योदय सरल परियोजना के लिए। हरियाणा के किस हड़प्पा सभ्यता के सबसे पुराने स्थल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तर्ज पर विकसित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा राखी गढ़ी को। किसको? राखी गढ़ी को। और ये है हिसार में। हाल ही में किसे भारतीय पैरा ओलंपिक समिति का अध्यक्ष बनाया गया? ये बनाया गया दीपा मलिक को। ये है भैंसवाल से, जो कि पड़ता है सोनीपत में। मास्टर नेशनल हॉकी गेम्स किसने जीता? ये जीता हरियाणा ने। और हाल ही में हरियाणा के कितने जिलों के लिए वाटर शेड परियोजना को मंजूरी मिली है? ये मिली है छः जिलों को। अखिल भारतीय पुरुष घुड़सवारी प्रतियोगिता एवं घुड़सवार पुलिस ड्यूटी मीट 2020 का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये किया गया भोंडसी में। हरियाणा सरकार की नई खेल नीति के अनुसार माउंट एवरेस्ट सहित विश्व की सबसे दस ऊंची चोटियों पर चढ़ाई करने वाले पर्वतारोही को कितनी राशि दी जाएगी? ये दी जाएगी पाँच लाख रुपए। भारत में कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन बना था? ये बना हरियाणा। हरियाणा सरकार ने कोरोना को किस अधिनियम के तहत महामारी घोषित किया? तो ये किया अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे की धारा दो, तीन और चार के अनुसार। हरियाणा में महामारी कोविड नाइन्टीन के लिए हेल्पलाइन नंबर क्या है? ये है आठ सौ पचपन अट्ठासी तिरानवे नौ सौ ग्यारह। रानी रामपाल को 2020 में कौन सा पद्म पुरस्कार मिला? ये मिला पद्म श्री। और जो टाइटेनियम धातु से उत्कीर्ण पवित्र गीता है वो कहाँ पे रखी गई है? कुरुक्षेत्र में। 25 से 27 मार्च तक किसान महोत्सव हरियाणा में कहाँ पर आयोजित किया गया? ये किया गया रोहतक में। महिला दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड से सम्मानित किसे किया? ये किया सुजाता को। क्रिकेट वर्ल्ड कप में फाइनल खेलने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? ये है शेफाली वर्मा। सबसे कम उम्र में man of the match award पाने वाली खिलाड़ी भी कौन बनी है? ये बनी है शेफाली वर्मा। और शेफाली वर्मा कहाँ से है? रोहतक से। इस समय महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में नंबर एक की बल्लेबाज कौन है? ये है शेफाली वर्मा। सुखना लेक को पंजाब हाई कोर्ट ने क्या कहा? जीवित व्यक्ति। तीन दिवसीय अस्तलबोर मठ मेला कहाँ पर आयोजित किया गया? ये किया गया अस्तलबोर में, जो कि पड़ता रोहतक में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर राष्ट्रीय स्तरीय इंदिरा गांधी महिला शक्ति अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया?
ये किया गया अलका गर्ग को। हरियाणा में राज्य स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कहाँ पर आयोजित किया गया? ये किया गया गुरुग्राम में। कुरुक्षेत्र में जैविक खेती प्रशिक्षण का उद्घाटन किसने किया? तो ये तीनों ने किया। नंबर एक तो जेपी दलाल जो है कृषि मंत्री, मनोहर लाल खट्टर ये मुख्यमंत्री हैं, आचार्य देवव्रत ये गुजरात के राज्यपाल हैं। हरियाणा में कोरोना वायरस के कारण सबसे पहले कितने जिलों को लॉकडाउन किया गया था? तो ये किया गया था सात जिलों को और उसके बाद बाईस के बाईस जिलों को कर दिया था। हरियाणा में सबसे पहले सात कौन से जिलों को लॉकडाउन किया गया? तो जो सबसे पहले लॉकडाउन किए गए थे सात जिले, वो कौन से थे? गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपत, पानीपत, झज्जर, रोहतक और पंचकुला। हरियाणा में पहला कोरोना मरीज किस जिले में मिला? तो ये मिला गुरुग्राम में, जो कि एक महिला थी। कोरोना पीड़ित का इलाज करने के लिए सरकार ने किस फंड की स्थापना की? तो ये की है कोरोना रिलीफ फंड। लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले पर कौन सी धारा के तहत कार्रवाई की जाएगी? ये की जाएगी धारा एक सौ अट्ठासी के तहत। लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले पर कितने महीने तक की सजा का प्रावधान है? तो ये छः महीने तक की। हरियाणा में बेस्ट विलेज का अवार्ड किस गांव को मिला? तो ये किसे मिला? मुंदड़ी गांव को, जो कि पड़ता है कैथल में। हरियाणा प्रदेश में रेड क्रॉस सोसाइटी के वाइस चेयरपर्सन किसे बनाया गया? तो ये बनाया गया सुषमा गुप्ता को। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम क्या था? Each for equal. Haryana कला परिषद का मुख्यालय चंडीगढ़ से कहाँ शिफ्ट किया गया? ये किया गया कुरुक्षेत्र में। अब मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? कलाकृति भवन। सैंतीसवीं राज्य स्तरीय पशुधन प्रदर्शनी कहाँ पर आयोजित की गई? ये की गई करनाल में। और करनाल में कहाँ पे? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में। 2020 में सूरजकुंड मेले का थीम स्टेट कौन सा राज्य था? ये था हिमाचल प्रदेश। और फोकस कंट्री कौन सा देश था? उज्बेकिस्तान। इस समय पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में जजों की संख्या कितनी है? ये है छप्पन, यानी छः नए जोड़े गए हैं, पचास थे पहले, छः जोड़ दिए, अब छप्पन संख्या है Punjab and Haryana high court में। और वैसे अधिकतम कुल कितने जज नियुक्त किए जा सकते हैं? पिचासी। हरियाणा की चौदहवीं विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन हैं? ये हैं रणवीर सिंह गंगवा। और अध्यक्ष कौन है? ज्ञानचंद गुप्ता। तो फ्रेंड ये सौ क्वेश्चन थे जो कि आपके आने वाले हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप इस वीडियो को एग्जाम के टाइम पे जरूर देख लेना, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इसकी pdf File का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं।
और फ्रेंड अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड हमने एक Haryana Gk की बुक तैयार कर रखी है अगर आप उसे लेना चाहते हैं, इसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।